तो हाय गाइस, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सभी यार एकदम बढ़िया होंगे। तो मैं आपका बड़ा भाई Nikhil Dhabhai हाजिर हूं आपके सामने लेकर के एक नया चैप्टर जिसका नाम है communication system. और भाई ये चैप्टर है बहुत ही छोटा सा, इसमें ज़्यादा कुछ करने को कुछ है नहीं, बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस आते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप देख जाना और जो है मतलब चीज़ें बहुत ही आसान रहती हैं। तो बिना देरी के आज हम ये देख लेते हैं कि क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Introduction की। Introduction में वही कि communication system का मतलब क्या है और बेसिकली उसका एक ब्लॉक डायग्राम रहता है, उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश हम करेंगे। और इसके बाद हम बात करेंगे Elements of Communication System, है ना, वो Introduction पार्ट ही मान सकते हो एक तरीके से। Propagation of Message Signal की भाई किन किन तरीके से प्रोपोगेट किया जा सकता है, या आप कह सकते हो कि मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन कह सकते हो। और फाइनली एट लास्ट हम बात करेंगे Modulation की। Modulation वैसे तो तीन तरह का होता है, तीन प्रकार का होता है, लेकिन हम मेजरली Amplitude Modulation पे ही फोकस करेंगे क्योंकि वही आता है। और Frequency Modulation भी हम थोड़ा बहुत यहाँ पर देखेंगे। तो Amplitude और Frequency Modulation, phase Modulation की हम बात यहाँ पर नहीं करेंगे क्योंकि वो पूछा नहीं जाता है, ठीक है। तो बस बढ़ते हैं। अच्छा, Modulation में एक बड़ी इंपॉर्टेंट है कि नीड ऑफ Modulation, ये कई बार पूछा जा सकता है, उससे रिलेटेड कुछ सवाल, ठीक है, मतलब कई बार पूछा गया है तो उससे रिलेटेड हो सकता है सवाल पूछ लिए जाए, तो नीड ऑफ Modulation भी हम इसी में सब कुछ यहाँ पर देख लेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बात करते हैं Introduction की। तो communication system, communication system मतलब एक ऐसा सिस्टम जो कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करता हो। अब कम्युनिकेशन होगा तो दो लोगों के बीच में होगा, है ना, या एक बंदा जो है बहुत सारे लोगों से कम्युनिकेट कर रहा होगा, मतलब एक जगह से दूसरी जगह से दूसरी जगह पर इंफॉर्मेशन। अब वो आपका ऑडियो सिग्नल हो सकता है, वीडियो सिग्नल हो सकता है, आपकी कोई फाइल हो सकती है, डेटा फाइल, कुल मिला के इस मैसेज का कम्युनिकेशन हो रहा है एक जगह से दूसरी जगह पर। तो उसी को जो एस्टेब्लिश करता हुआ सिस्टम है उसी का हम नाम दे रहे हैं यहाँ पर communication system. जैसे कि अभी इस communication system का ही इस्तेमाल करके, इसी का उपयोग करके जो ये मैं मेरा मैसेज है वो आप लोगों तक पहुंचा रहा हूं, है कि नहीं। तो जब भी एक communication system की बात कर रहे होंगे तो ऑब्वियसली एक आपका होगा जो सेंड करने वाला होगा और एक एंड पे आपका होगा रिसीवर, ठीक है। अब ये दो तरीके से चीजें हो सकती हैं, दो तरीके से चीजें हो सकती हैं, जैसे कि पॉइंट टू पॉइंट, शायद यहां पर वो चीज मैंने ली नहीं है तो मैं यहीं पे एक्सप्लेन कर देता हूं। एक कम्युनिकेशन आप ले सकते हो पॉइंट टू पॉइंट।
पॉइंट टू पॉइंट से क्या मतलब है? पॉइंट टू पॉइंट से मतलब ये है कि अगर जैसे रोजमर्रा की जिंदगी में, है ना, जीवन में आप जब कॉल करते हो मोबाइल से अपने किसी दोस्त को, अपने रिश्तेदार को, मम्मी को, पापा को, तो उस वक्त आप क्या कर रहे हो? उस वक्त जैसे मान लो मैंने कॉल लगाया, ठीक है, मैंने अपने दोस्त को कॉल लगाया, तो सिर्फ मैं और मेरा दोस्त, हम दोनों ही आपस में एक दूसरे की बातों को सुन रहे हैं या हम अपने बीच की इंफॉर्मेशन को शेयर कर रहे हैं। तो पॉइंट टू पॉइंट, है ना, और कोई तीसरा बंदा, ठीक है, चौथा बंदा, पांचवा, दसवां, जो भी है, वो हमारी बातों को सुन नहीं सकता, है ना, बिना हैकिंग किए कुछ ऐसा कुछ हो जाए तो कॉल मतलब फोन टैपिंग हो रही हो तो कुछ एक अलग ही बात है, लेकिन पॉइंट टू पॉइंट का मतलब आप समझ गए होंगे कि एक तरीके से एक ही सेंड करने वाला है और एक ही रिसीव करने वाला, ठीक है। जैसे ये मान लो कि आपने चिट्ठी लिखी, है ना, पुराने जमाने की बात करें तो आपने चिट्ठी लिखी, तो आपने चिट्ठी लिखी और वो चिट्ठी कहाँ पहुंच गई, आप जिसको लिख रहे थे उस तक पहुंच गई। तो पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन। और एक दूसरा होता है ब्रॉडकास्ट। ब्रॉडकास्ट क्या हो गया, आप कह सकते हो कि जैसे कि ये जो क्लास है ये एक तरीके से आपके लिए ब्रॉडकास्ट की जा रही है, क्योंकि यहां पर एक जना, एक बंदा जो मैं हो गया, वो Message Signal को भेज रहा है बहुत लोगों तक, मतलब मैं तो नहीं, वो सिस्टम जो है वो भेज रहा है बहुत लोगों तक। और वो बहुत लोग कौन है? ऑब्वियसली जो भी यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहा है। तो ये हो गया ब्रॉडकास्ट, ठीक है। तो यूट्यूब चैनल पे जो भी आप देख रहे हो एक तरीके से ब्रॉडकास्ट में आ गया। टीवी पे जो आप देख रहे हो वो ब्रॉडकास्ट पे आ गया। भाई कोई भी एबीसी चैनल जो है वो आपको कोई मूवी दिखा रहा है, कोई सीरियल दिखा रहा है, तो आप आप अकेले नहीं हो जो उस चैनल को देख रहे हो, बहुत सारे लोग उसको देख रहे हैं, तो वो आ जाएगा ब्रॉडकास्ट में। तो पॉइंट टू पॉइंट का मतलब एक बंदा दूसरे बंदे को भेज रहा है, ब्रॉडकास्ट में एक ही पॉइंट से बहुत जनों तक वो मैसेज पहुंच रहा है, ठीक है। तो अगर हम बात करें एलिमेंट्स ऑफ communication system की, तो इनको कुछ इस तरीके से हम देख सकते हैं। तो सबसे पहला बात तो होगी इंफॉर्मेशन सोर्स। जैसे कि अगर मान लो, अगर आप या इसी क्लास की बात करें तो यहां पर ये जो भी कुछ हो गया, ये पूरा जो वीडियो आप देख रहे हो ये हो गया है आपका इंफॉर्मेशन सोर्स। मतलब इस बोर्ड पे जो दिख रहा है, साथ में जो मैं आपको दिख रहा हूं, मैं जो बोल रहा हूं, ये सब इंफॉर्मेशन सोर्स में आ गया, ठीक है। तो उस इंफॉर्मेशन सोर्स क्या प्रोवाइड करेगा, वो प्रोवाइड करेगा Message Signal. जैसा कि वो अगर टेलीफोन पे आप बात कर रहे हो तो वो ऑडियो सिग्नल हो सकता है, यहाँ पे आप बात कर रहे हो तो ऑडियो प्लस वीडियो सिग्नल हो सकता है, है ना। और अब ये Message Signal जो है वो जाएगा ट्रांसमीटर के पास। तो ट्रांसमीटर क्या करेगा, ट्रांसमीटर जो है वो यहां से उस सिग्नल को ट्रांसमिट करेगा थ्रू चैनल्स, ठीक है। जैसे अगर हम मोबाइल के पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन की बात करें तो जब मैं बोल रहा हूं तो मेरा जो ऑडियो सिग्नल है, मेरे मोबाइल में एक डिवाइस ट्रांसमीटर भी होगा, तो वो ट्रांसमीटर मेरे ऑडियो सिग्नल को लेता है, है ना। अब वो जिसमें भी उसको कन्वर्ट करता हो, इलेक्ट्रिकल या डिजिटल सिग्नल में, मतलब एनालॉग या डिजिटल सिग्नल में, तो वो जब मेरे Message Signal को कन्वर्ट कर रहा है, मान लीजिए एक डिजिटल सिग्नल में, तो फिर वो उस सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहा है, है ना। अब वो चैनल क्या हो सकता है, जैसे मान लो अपना मोबाइल फोन हो गया तो वो चैनल अपना मोबाइल के केस में स्पेस हो गया, ठीक है। अगर आप लैंडलाइन फोन की बात करोगे तो वहां पे वो जो डिवाइस है हमारा, ठीक है, वो पूरा जो डब्बा है उसमें भी एक तरीके से ट्रांसमिट होगी, ट्रांसमीटर हो है, तो क्या कर रहा है, वायर्स के थ्रू जो है उस ऑडियो सिग्नल को भेज रहा है। यहां पर क्या हो गया, चैनल वो वायर हो गया। और अगर अभी इस क्लास की बात की जा रही हो तो जैसे कि यहां पर वायर्स भी हो सकते हैं, जिसमें कि अगर मैंने जैसे यहाँ पे यूज किया हुआ है आ, मतलब फाइबर नेट लगा हुआ है, तो वो ऑप्टिकल फाइबर जो है वो चैनल हो गया, क्योंकि नेट के थ्रू यहां से जो भी डेटा है वो अपलोड हो रहा है सर्वर्स पे, है ना। तो ये अपलोडिंग जो हो रही है वो किसके थ्रू हो रही है, ये हो रही है ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू। तो आप नॉर्मल वायर केबल्स भी देख पाएंगे, आप आ, सीधा जैसे मोबाइल के केस में सीधे हवा में जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के फॉर्म में वो सिग्नल छोड़ दिया जाएगा हवा में। तो ये जो चैनल है ये आपका स्पेस या स्काई या जो हवा है वो भी हो सकती है, वो एक ऑप्टिकल फाइबर भी हो सकता है, और वो एक नॉर्मल वायर भी हो सकता है, जैसा टेलीफोन के में आप लेके चल सकते हैं, ठीक है। अब उस चैनल से फिर आपके रिसीवर तक जो है वो सिग्नल पहुंचेगा। जैसे कि आप जिससे भी बात कर रहे हो तो आपकी आवाज दूसरे बंदे को सुनाई दे रही है, तो जब दूसरा बंदा फोन उठा रखा है तो आपके जो सिग्नल हवा से आ रहे हैं वो आपका मोबाइल रिसीव करेगा, तो ये रिसीवर हो गया और वो रिसीवर वापस से उसको कन्वर्ट करेगा ऑडियो में, तो आपको सुनाई देगा। अब तुम बोलोगे सर लेकिन वो अगर ए और बी आपस में मोबाइल से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो ए का मोबाइल सेंड कर रहा है इंफॉर्मेशन और बी का भी मोबाइल सेंड कर रहा है इंफॉर्मेशन, तो हाँ वो बात ठीक है कि इस मोबाइल में ए वाले और बी वाले दोनों में ही ट्रांसमीटर और रिसीवर लगे हुए हैं। ए वाले के ट्रांसमीटर का काम है ए के मैसेज को ट्रांसमिट करना, बी वाले के रिसीवर का काम है उसको रिसीव करना, और बी वाले के ट्रांसमीटर का काम है उसके मैसेज को ट्रांसमिट करना, और यहाँ ए पे जो रिसीवर लगा है उसका काम है मैं बी से आते हुए मैसेज को रिसीव करना। हाँ, हालांकि यहां अगर मैं देखूंगा तो यहां मैं इस जगह पर, अगर आप बोले कि सर अभी आप जो ट्रांसमिट कर रहे हो वो हम रिसीव कर रहे हैं, ऑब्वियसली रिकॉर्डेड लेक्चर है तो कुछ देर बाद, तो क्या हम आपस में, आप क्या मुझसे कम्युनिकेट कर पा रहे हो? हाँ, डायरेक्टली तो नहीं, अभी तो नहीं, लेकिन लाइव क्लास चल रही होती तो मैं वहां पर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन से आपके कमेंट्स को देख रहा होता, है ना। तो जरूरी नहीं है कि एक, एक जगह से दूसरी जगह पर ही इंफॉर्मेशन जा रही हो, दूसरी जगह से मतलब ए से बी ट्रांसमिशन हो रहा है तो बी से ए भी कुछ फीडबैक या कुछ कमेंट सेक्शन के थ्रू चीजें जा रही होंगी, है ना। चलिए, तो अब तुम बोलोगे ठीक है सर ये सब समझ में आ गया, इसमें कुछ खास नहीं, रिसीवर ने रिसीव किया और यूजर जो था उस तक वो इंफॉर्मेशन पहुंच गई। ये क्या बला है जो आपने नॉइज लिखा हुआ है? नॉइज का मतलब हमेशा रहेगा अनवांटेड सिग्नल। अनवांटेड सिग्नल मतलब जिनकी जरूरत नहीं है वो हो जाएगी नॉइज। बोले सर जी बात समझ नहीं आई। जैसे अगर तुमने कई बार देखा हो कि जब हम टेलीफोन में जो वो लाइन वाला जो लैंडलाइन फोन होता था उसमें जब हम बात करते थे तो क्या होता था, कई बार बड़ी नॉइज हमको महसूस होती थी। तो वो वजह ये है कि वो वायर्स में सिग्नल जब ट्रैवल कर रहा है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जब ट्रैवल कर रहा है, तो उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कई बार होता था ना कि एक बंद, मतलब हमने कॉल लगाया और किसी और की आवाज आ रही है, बोले वो लाइन में गड़बड़ी है, हो गई है कुछ। <clears throat> अब वो जो भी उसमें टेक्निकल फॉल्ट आता हो उसको डिटेल में हमको नहीं जाना है, लेकिन एक अनवांटेड सिग्नल जुड़ गया तो वो हमारे लिए क्या प्रोड्यूस कर देगा, नॉइज, है ना। अब वो किसी और की आवाज भी हो सकती है या फिर हो सकता है कि वो जो है सिर्फ ऐसा खर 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 की कुछ आवाज आ रही हो, है ना। कुछ भी एक अजीब सा इलेक्ट्रिकल सिग्नल आ गया जिसका ऑडियो कन्वर्ट कर रहा है जब वो डिवाइस, तो कुछ अजीब सी नॉइस हमको जो है देखने को मिल रही है। तो कुल मिला के जो भी अनवांटेड सिग्नल होगा वो आपका क्या हो जाएगी, नॉइज में काउंट हो जाएगा। जैसे अगर तुमने देखा हो कि पुराने जमाने में जब हम रेडियो सुनते थे, ब्रॉडकास्ट मैसेज की बात करें तो जब हम रेडियो सुनते थे तो उसमें होता था ना कई बार कि रेडियो पे बहुत ही एकदम क्लियर आवाज नहीं आती थी, है ना। अभी आजकल एफएम में तो एकदम बढ़िया बजता है रेडियो, है ना, मतलब जो भी गाना वाना बज रहा है एकदम बढ़िया बजता है। लेकिन पहले अगर तुमने देखा हो, मूवीज में देखा हो, ठीक है, तो वो न्यूज़ सुन रहे हैं तो उसमें बहुत ही एक <clears throat> जो है नॉइजी सा साउंड आता था, या न्यूज़ चल रही है और एक जगह गाना भी चल, चल रहा है या कमेंट्री भी चल रही है, तो एक ही चैनल पे तीन तीन चैनल पकड़ रहे हैं, है ना। तो अनवांटेड सिग्नल आपको देखने को मिल रहे थे, ठीक है। तो इसको बोलेंगे हम क्या, नॉइज। अब एक एक करके हम कुछ जो यहाँ पर इनके टर्म्स हैं उनको समझ लेते हैं। तो पहला है टर्म ट्रांसड्यूसर। ट्रांसड्यूसर का कुछ लेना देना नहीं, बस इतना सा ध्यान रख लो कि ये एक ऐसा डिवाइस है जो कि एक एनर्जी फॉर्म को दूसरे एनर्जी फॉर्म में कन्वर्ट करता है, ठीक है। जैसे मान लो आ, मेरी आवाज है, तो अगर मैं बात कर रहा हूं एक माइक्रोफोन की, ये माइक की, तो ये माइक क्या कर रहा है, ये मेरी आवाज को एक तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स में कन्वर्ट कर रहा है, है ना। क्योंकि अगर मैंने माइक ले रखा है वायरलेस, तो वायरलेस माइक क्या कर रहा होगा, मेरी आवाज ऑडियो सिग्नल को लेके और हवा में क्या जा रहा होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो उसने एक मैकेनिकल वेव को नॉन मैकेनिकल वेव में कन्वर्ट कर दिया या साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो इस टाइप का जो डिवाइस होगा इसको बोलते हैं ट्रांसड्यूसर, ठीक। तो जैसा मेरा मोबाइल भी होगा उसमें भी एक ट्रांसड्यूसर लगा होगा, क्योंकि वो क्या कर रहा है, वो एक ऑडियो सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर रहा है। और जो दूसरे वाले पे जो मोबाइल होगा, बी के पास जो मोबाइल होगा, उस तक जब वो डिजिटल सिग्नल पहुंचा होगा या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पहुंची होगी, तो उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को वापस से कन्वर्ट किया गया होगा ऑडियो सिग्नल में। तो मेरे डिवाइस में भी ट्रांसड्यूसर है और वहां पर भी ट्रांसड्यूसर है। या बहुत ही सिंपल सा मैं एक एग्जांपल बता दूं कि भैया अपने पास जो है एक ये माइक ले रखा है हमने, ठीक है, बड़ा गंदा सा माइक बनाया है, और ये है स्पीकर, ठीक है। स्पीकर यहां से तुम बोल रहे हो और इधर से वो आवाज निकल रही है बहुत तेज। तो तुम्हारा ऑडियो सिग्नल कन्वर्ट हुआ इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, और ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल जब इस स्पीकर के पास गया तो इस स्पीकर ने इसको वापस से कन्वर्ट कर दिया ऑडियो सिग्नल में। तो ऐसे डिवाइसेस जो होंगे वो कहलाते हैं ट्रांसड्यूसर, ठीक है। अब जैसा कि ट्रांसड्यूसर का काम, सॉरी ट्रांसड्यूसर का काम नहीं, ट्रांसड्यूसर किस किस टाइप के हो सकते हैं, मतलब वो जैसे कि प्रेशर हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया, फोर्स हो गया, टेम्परेचर हो गया, इन सब को वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब कुछ इस टाइप के क्रिस्टल्स होंगे जिन पे प्रेशर जब पड़ता है तो वो प्रेशर पड़ने के हिसाब से उनका आउटपुट जो है वो आउटपुट वोल्टेज जो है वो वेरी करता है, ठीक है। तो साउंड से क्या क्रिएट होता है, साउंड से प्रेशर ही वेरी करता है, है ना। किसी केस में टेम्परेचर के हिसाब से आउटपुट वोल्टेज चेंज होता है, किसी केस में फोर्स के हिसाब से आप जो फोर्स लगा रहे हो, प्रेशर लगा रहे हो, वो एक ही बात हो गई। तो कुल मिला के इसमें मोटा मोटा आपको ये ध्यान रखना है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है कि सर ये कैसे होता है, है ना, उसमें एक्चुअली क्या फिजिक्स लग रही है, है ना, वो चीजों में हम नहीं जाएंगे क्योंकि वो हमारे कोर्स में है ही नहीं, है ना। अब तुम बोलोगे सर आपको पता है क्या, तो मेरे को भी नहीं पता भाई, अपने को भी इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स आती है, उससे ज्यादा कुछ नहीं है ना। तो यहाँ बस अपने को जितना अपना मतलब है उतना ही मतलब रखना है, और वो ये कि ट्रांसड्यूसर का असल मतलब है क्या, मतलब ये है कि वो बस एक एनर्जी को दूसरे एनर्जी में कन्वर्ट करने के काम में आता है। सिग्नल, तो सिग्नल का क्या है भाई सेंस, सिग्नल जो भी अपना इंफॉर्मेशन होगा, जो Message Signal होगा, उसी को हम कहेंगे सिग्नल। तो information converted into electrical form, ठीक है, suitable for transmission is called signal. जो भी हमारी इंफॉर्मेशन थी जो बह रही है, है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कन्वर्ट होकर या इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट होके, उसे हम कहेंगे सिग्नल, ठीक है। अब सिग्नल आपके दो टाइप के हो सकते हैं, एनालॉग या डिजिटल। एनालॉग का मतलब यह है कि आपने देखा होगा ऐसा अल्टरनेटिंग करंट में आपने पढ़ा होगा कि जो मान लो वोल्टेज है या करंट है वो कंटिन्यूअसली वेरी कर रहा है, मतलब जीरो से धीरे धीरे बढ़ के मैक्सिमम हो रहा है, फिर वापस जीरो हो रहा है, फिर अपोजिट साइड में मैक्सिमम हो रहा है और फिर जीरो। ऐसे सिग्नल को हम बोलते हैं एनालॉग सिग्नल। और वहीं जो डिजिटल सिग्नल होते हैं, डिजिटल सिग्नल होते हैं हमारे कुछ इस टाइप के, सिर्फ वन जीरो से काम चल जाता है। मतलब आउटपुट है हाई वोल्टेज तो वन, लो वोल्टेज तो जीरो, वन जीरो वन जीरो, इस तरीके से काम चलता है कि आउटपुट में कभी आपको वोल्टेज मिला, कभी नहीं मिला, कभी मिला, कभी नहीं मिला, है ना। इस टाइप के सिग्नल्स होते हैं। अब ये जो डिजिटल सिग्नल्स होते हैं, ये एक तरीके से आप ऐसा बोल सकते हो कि ये बहुत सारे एनालॉग सिग्नल्स को ही सुपर इम्पोज करके बनाए जाते हैं। अब तुम बोलोगे सर मतलब समझ नहीं आया, तो थोड़ा मतलब समझने की कोशिश हम करेंगे यहाँ पे, नहीं भी समझ में आता है तो उसमें घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो ऐसा कोई अपने कोर्स में नहीं है कि कैसे बन रहा है डिजिटल, है ना। बात फिर भी कर लेते हैं। तो मान लो हमारे पास मैंने एक एनालॉग सिग्नल कुछ इस टाइप का लिया, ठीक है, इस टाइप का कुछ एनालॉग सिग्नल हमने यहाँ पर लिया। तो हमको क्या करना है, हमको कुछ एक ऐसा डिजिटल सिग्नल बनाना है, मान लो मतलब ये हाई वोल्टेज और ये लो वोल्टेज, ठीक। अब मुझे अगर आप देखोगे, मतलब ये वैल्यू मान लो अगर अपने पास कुछ टेन है, ये वैल्यू मान लो अगर अपने पास कुछ वन है, और ये वैल्यू अपने पास कुछ मान लो, तो मैं खैर बहुत ज़्यादा तो नहीं लेना चाहिए था, लेकिन चलो मैं ट्वेल्व ले लेता हूँ ऐसे ही समझने के लिए, है ना। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि इस वन में कितना ऐड करना है मुझे, इस वन में मुझे लगभग लगभग ऐड करना है इलेवन, तब जाके मुझे ट्वेल्व मिलेगा। ऐसे ही यहां मान लो टू है, तो टू में कितना ऐड करना है, टू में मुझे ऐड करना है टेन, तब जाके मुझे ट्वेल्व मिलेगा। टेन में कितना ऐड करना है, टेन में मुझे ऐड करना है टू, तब जाके मुझे टेन ट्वेल्व मिलेगा। तो हम क्या करते हैं यहां पर अलग अलग टाइप के सिग्नल्स, जैसे ये ऐसा नहीं कि एक सिंगल सिग्नल से काम हो जाएगा। हमने क्या किया, एक सिग्नल कुछ इस टाइप का लगा दिया, तो एक सिग्नल जब मैं इस टाइप का लगाऊंगा तो ये पॉजिटिव जो है ये इसके साथ मिलके ऐड होगा, तो ये कुछ ऊपर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब तुम कहोगे सर ये नेगेटिव जो है वो क्या करेगा, वो इसके साथ ऐड होके इसको नीचे कर देगा। तो हम फ्रीक्वेंसी को और बढ़ा देते हैं, मतलब हम रिजल्टेंट कुछ ऐसा बनाते हैं कि वो सारे सिग्नल मिक्स होके लगभग लगभग एक कांस्टेंट वैल्यू सी अपने को मिल जाए।
लगभग लगभग एक कांस्टेंट वैल्यू सी अपने को मिल जाए, इस टाइप का सिग्नल अपने को लगभग लगभग मिल जाए, तो ऐसी कोशिश की जाती है। तो ये ध्यान रखो बस इतनी सी बात कि एक डिजिटल सिग्नल बहुत सारे एनालॉग सिग्नल से मिलके बना होता है, है ना, ये ध्यान रखना, ठीक। जिसमें एक तरीके से इनफाइनाइट नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज होती हैं, F naught, two F naught, three F naught, four F naught, five F naught, six X F naught. तो एक फंडामेंटल बेस लेके उसमें आप फ्रीक्वेंसी को बढ़ाते जाओ। जैसे ये अपनी एफ नॉट हो गई, तो फिर टू एफ नॉट लो, फिर थ्री एफ नॉट लो, फिर फोर एफ नॉट लो, फाइव एफ नॉट लो। ऐसे करते करते जब आप बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज को एक साथ सुपर इंपोज करा दोगे तो आपको एक डिजिटल सिग्नल इस टाइप का मिल जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो digital signals are those which can take only discrete step wise values, मतलब high low high low high low. अच्छा, अब जरूरी नहीं कि हाई है तो फिर लो ही आएगा, हो सकता है हाई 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 फिर एक बार लो, वो तो डिपेंड करता है कि किस तरीके से आपको वो सिग्नल चाहिए, है ना। वो ज्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे। कुल मिला के हाई का मतलब होगा वन, लो का मतलब होगा जीरो, ठीक। चलो, तो नॉइज, नॉइज जैसा कि मैं बता सक, बता चुका हूं कि जो अनवांटेड सिग्नल है जिनकी हमको जरूरत नहीं है, आवश्यकता नहीं है, वही नॉइज कहलाती है। तो उनको दूर, अनवांटेड सिग्नल जितने कम हो, कम मिले हमें, उतना ही अच्छा रहेगा, उतनी ही अच्छी हमें क्वालिटी जो है रिसीव होगी, जो भी मैसेज हमें रिसीव हो रहा है उसमें। ट्रांसमीटर का काम क्या है वो आपको पता ही है कि transmitter process the incoming message signal so as to make it suitable for transmission. ये ऐसा क्यों कहा जा रहा है सूटेबल फॉर ट्रांसमिशन, ये सब चीजें ये अभी आगे समझ में आ जाएगा, है ना, कि डायरेक्ट हम क्यों नहीं ऑडियो सिग्नल ही सीधे भेज देते। Receiver, receiver extract the desired message signal from the received signal. अब जो रिसीव्ड सिग्नल है वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है, और तुम मान लो मोबाइल पे सुन रहे हो तो उसको ऑडियो सिग्नल में भी कन्वर्ट करना है, ठीक है, तो उसके अंदर पता नहीं बहुत सारे सिग्नल मिक्स हो रखे हैं, तो उनमें से आपको Message Signal खींच के निकालना है। खींच के मतलब ऐसा नहीं पकड़ के निकालना है, ऑब्वियसली उसके पीछे भी बहुत सारा कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस रहती हैं और वर्क करती हैं मशीन्स, ठीक है, लेकिन ध्यान ये रखना है कि उनमें से क्या निकालना है आपको, Message Signal आपको निकालना है। जैसे कि अब ऐसा तो है नहीं कि आपकी कॉलोनी में अकेले बस एक टाइम पे आप ही बात कर रहे हो, जैसे आपका मोबाइल है तो जब आप बात कर रहे हो तो बहुत सारे लोग और भी बात कर रहे होंगे, तो आपका मोबाइल सिर्फ आपके दोस्त से ही कनेक्टेड है, है ना, लेकिन असल में मान लो साइड में एक और बंदा बात कर रहा है, तो हवा में तो उस बंदे तक जो सिग्नल पहुंच रहा है वो भी मौजूद है, आप तक जो सिग्नल पहुंच रहे हैं वो भी मौजूद है, किसी और तक जो सिग्नल पहुंच रहे हैं वो भी मौजूद है, लेकिन आपका मोबाइल सिर्फ किसको एक्सट्रैक्ट कर रहा है, सिर्फ जो रिक्वायर्ड मैसेज है उसी को एक्सट्रैक्ट कर रहा है, है ना। और उस रिक्वायर्ड मैसेज का भी जो फॉर्म होगा वो बड़ा अजीबोगरीब होगा, उसमें से भी ऑडियो सिग्नल को निकालना वो काम है किसका, रिसीवर का।
अटेनुएशन क्या है? अटेनुएशन होता है loss of strength of a signal. Signal जब भी आगे बढ़ता है तो उसकी स्ट्रेंथ में क्या होती है, वो कमी आ जाती है, उसकी पावर जो है वो घट जाती है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं लॉस ऑफ स्ट्रेंथ। अब लॉस ऑफ स्ट्रेंथ का एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल है अपना, जो आपने एडी करंट्स आपने पढ़े होंगे, एडी करंट्स मेरे हिसाब से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में आपने पढ़ा होगा, तो वो मैं क्विकली आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। तो आपने ये इतना ध्यान होगा आपको कि एडी करंट्स के अंदर हमने एक चीज पढ़ी है क्या, कि जब भी कोई कंडक्टर होगा और जो है मैग्नेटिक फील्ड वेरी कर रहा होगा तो वहां पे इंड्यूस करंट आएगा, इंड्यूस करंट की वजह से एनर्जी लॉस होता है। अब अटेनुएशन अगर आप बात करें तो मान लीजिए ये अर्थ है, तो भाई ये हमारी अर्थ की सरफेस है, और मान लो आप वॉकी टॉकी पे बात कर रहे हो, है ना, ये वॉकी टॉकी पे आप बात कर रहे हो, यहाँ से आप बोल रहे हो और यहाँ ये दूसरा बंदा है वॉकी टॉकी लेके खड़ा है, और ये आपस में दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, कम्युनिकेट कर रहे हैं। मतलब जो भी सिग्नल होगा वो गुजर रहा है इस तरीके से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में ही वो जा रहा होगा। तो क्योंकि ये सिग्नल जब जा रहा है, आगे बढ़ रहा है, तो सरफेस के नजदीक है, और अर्थ क्या होता है, अर्थ जो है वो है एक कंडक्टर, अर्थ जो है वो है एक कंडक्टर, और अर्थ यदि कंडक्टर है तो आपको ये समझना होगा कि मैग्नेटिक फील्ड जो वेरी कर रहा है वो यहां क्या प्रोड्यूस करेगा, एडी करंट्स। जितना आप, और ये आप जानते हो फैराडे के लॉ से कि मैग्नेटिक फील्ड कितना स्ट्रांग है उससे मतलब नहीं होता इंड्यूस्ड ईएमएफ को। इंड्यूस्ड ईएमएफ को तो मतलब होता है कि कितना तेजी से वो वेरी कर रहा है। Variation d phi by d t, d phi by d t मतलब वेरिएशन कौन डिसाइड करेगा यहां पर, फ्रीक्वेंसी। जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतना ही जल्दी magnetic field positive negative positive negative हो रहा होगा। जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतना ही ज्यादा एडी करंट प्रोड्यूस होगा और उतना ही ज्यादा एनर्जी का लॉस होगा, उतना ही ज्यादा एनर्जी का लॉस होगा। तो यहां से हम हमको ये पता लगता है कि अगर एक सिग्नल जैसे जैसे ग्राउंड के नजदीक होता हुआ आगे बढ़ता है तो यहां पर एडी करंट्स की वजह से एनर्जी लॉस हो रहा है। इसी एनर्जी लॉस को हम अटेनुएशन भी कह सकते हैं। तो आपने देखा होगा कि वॉकी टॉकी की एक रेंज होती है, अगर उस रेंज से बाहर हो जाओगे तो वो नहीं कैच कर पाएगा। उसकी एक वजह ये भी है कि जितना आप दूर जा रहे हो उतना ही सिग्नल स्ट्रेंथ जो है वो लॉस होते जा रही है। और आपने देखा होगा कभी अगर रोड पे गुजर रहे हो और ट्रैफिक पुलिस जो वॉकी टॉकी से बात करते हैं, कई बार उनको सुनाओ तो आवाज बड़ी ही मतलब खराब आती है, मतलब कोई बहुत क्लियर आवाज नहीं आती है।
है ना, तो वहां पर लॉस ऑफ स्ट्रेंथ आपका यहाँ पे रहता है। और हाँ, जितनी हायर फ्रीक्वेंसी उतना ही ज्यादा अटेनुएशन होगा, जितनी हायर फ्रीक्वेंसी उतना ही ज्यादा अटेनुएशन होगा। तो हम हमेशा ऐसे केसेस में directly ground to ground propagation से तब बचेंगे जब हमारे पास जो सिग्नल भेजा जा रहा है वो हाई फ्रीक्वेंसी का हो। कि हाई फ्रीक्वेंसी का सिग्नल को अगर ग्राउंड के नजदीक आप प्रोपोगेट करवाओगे तो एडी करंट यहाँ पर हीट लॉस जो है जाएगा और एनर्जी लॉस होगी, अटेनुएशन होगा। ठीक, ये आपको ध्यान रखना है कि अटेनुएशन से क्या मतलब। चलिए अब फिर दूसरी बात है एम्पलीफिकेशन। एम्पलीफिकेशन नाम सुन के समझ में आ जाता है कि भाई एम्पलीफायर का मतलब क्या होता है। एम्पलीफायर का कुल मिला के मतलब यह है कि यार जो सिग्नल स्ट्रेंथ लूज हो चुकी है, कम हो चुकी है, उसको वापस से बढ़ा देना, एम्पलीफाई कर देना, ये काम होता है एम्पलीफायर का, है ना। जैसे एक अगर मैं छोटा सा एग्जांपल दूं तो जब हम आ, अपने घर में जो पहले वो केबल यूज होती थी ना डिस्क के लिए, जो चैनल्स आजकल तो डीटीएच यूज करते हैं, पहले तो हम केबल यूज करते थे। केबल में आपने देखा होगा कि यार वो जो सर्विस प्रोवाइडर था जो मेन के घर के नज़दीक अगर आप हो या उस ऑफिस के नज़दीक अगर आप हो तो आपके चैनल्स बड़े शानदार, मतलब खूब तीन सौ साढ़े तीन सौ चैनल्स पकड़ते थे, है ना। लेकिन जितना जितना आप दूर जाते जाओगे तो फिर चैनल्स की स्ट्रेंथ जो है वो लूज होती जाती थी, अगर आपने देखा हो तो, ठीक है। मतलब बहुत दूर, अगर बहुत किलोमीटर दूर हो तो फिर तो भैया पचास चैनल ही साफ आ रहे हैं, बाकी दस एकदम खराब आ रहे हैं और साठ के आगे तो चैनल्स ही नहीं, है ना। ये कुछ हाल ऐसा वहां पे रहता था। तो आप देखते होंगे कि वो एक बोलता था मैं डीपी लगा के जा रहा हूं, तो वो एक तरीके से एम्पलीफायर लगा के जा रहा है, क्योंकि वो सिग्नल स्ट्रेंथ आते आते लूज हो गई है। तो एम्पलीफायर का काम क्या है कि वापस से उसको बढ़ा देना, ठीक है। तो वो एम्पलीफायर ऐसा हमेशा हर जगह पर लगाए जाते हैं जहां भी सिग्नल स्ट्रेंथ लूज हो रही है। मतलब जितना आगे आप जाओगे तो सिग्नल स्ट्रेंथ तो लूज होगी। अब जरूरी नहीं कि वो ग्राउंड ग्राउंड वाले प्रोपगेशन में और वजह से भी सिग्नल स्ट्रेंथ लूज तो होगी ही होगी, क्योंकि अगर मैं बोल रहा हूं तो आपको ये समझना होगा, अगर मैं नॉर्मली बोलता भी हूं तो आपको ये समझ में आता है कि जितना आप दूर जाते हो उतना ही इंटेंसिटी रिड्यूस होती जाती है, कि आप जितना दूर जा रहे हो उतना ही इंटेंसिटी कम होती जा रही है, है ना। तो स्ट्रेंथ का एक तरीके से तो वैसे भी, और कई बार मीडियम भी चीजों को एब्जॉर्ब करता है, एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, तो स्ट्रेंथ तो लूज होगी ही होगी, ठीक, बहुत अलग अलग वजह से। तो बस उसी को बढ़ाने के लिए हम एम्पलीफायर यूज करते हैं। रेंज, रेंज का मतलब यह है कि भाई सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन के बीच की जो दूरी है वो एक तरीके से कितनी रेंज तक वो सिग्नल जा सकता है, ठीक है। तो जितना ज्यादा पावर आप रेडिएट करोगे, जैसे कि नॉर्मल से एग्जांपल में बताऊं कि मैं नॉर्मल चिल्ला के किसी को बुला रहा हूं, है ना, या मैं अभी बोल रहा हूं, मैं नॉर्मल बोल रहा हूं तो मेरे आसपास खड़े लोग मुझे सुन पाएंगे। कुछ मीटर दूर जाएंगे तो उन-, उनको आवाज थोड़ी सी धीमी सुनाई देगी, और कुछ मीटर दूर जाएंगे तो उनको मेरी आवाज सुनाई ही नहीं देगी। वो बोलेगा भाई थोड़ा सा तेज बोल, सुनाई नहीं दे रहा, तो मैं और तेज बोलूंगा तो मेरी आवाज और दूर तक जाएगी। मतलब जितना पावर मैं यहां प्रोड्यूस करूंगा उतना ही आगे तक मेरी आवाज जा रही है, क्योंकि एनर्जी जो है वो लूज होती जा रही है। भाई एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ एनर्जी आपने यहाँ पे रिलीज करी और फिर उसका लॉस होते जा रहा है तो आगे तक पहुंच ही नहीं पाई। उसको और आगे पहुंचाना है तो उसको और ज्यादा एनर्जी आप यहाँ पे प्रोड्यूस करो। मतलब पावर जितना ज्यादा होगा रेडिएशन का, जो आप सिग्नल रेडिएट कर रहे हो, ट्रांसमिट कर रहे हो, तो वो एक पावरफुल सिग्नल होगा, तो उतनी ही ज्यादा उसकी रेंज बनेगी। रेंज के अंदर एक लाइन ऑफ साइट वाली बात भी हम थोड़ा देर बाद पढ़ेंगे, उस चीज को भी कंसिडर करेंगे, लेकिन अभी इसको इस तरीके से ही समझें आप। और फिर आता है Bandwidth. Bandwidth का मतलब यह है कि जब भी आप एक सिग्नल भेज रहे हैं तो वो एक सिग्नल नहीं, उसमें बहुत सारे सिग्नल्स होते हैं, बहुत सारे सिग्नल्स होते हैं, बहुत सारे फ्रीक्वेंसी के सिग्नल्स होते हैं। तो हो सकता है कि आपके पास, जैसे मान लो आप जो एफएम रेडियो पे जो, अ, चैनल आपने लगा रखा है, मान लो 93.5 एफएम जो भी आता हो, है ना, तो वो जो फ्रीक्वेंसी है उसमें ऐसा नहीं कि वो पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का ही सिग्नल है, उसमें उसमें साइड बैंड्स भी होते हैं। मतलब जो मेन फ्रीक्वेंसी है उसके अपर बैंड भी होंगे, लोअर बैंड भी होंगे। तो जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी है उस पर्टिकुलर चैनल के जो, या उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन में जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी का सिग्नल है और जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी का सिग्नल, उसके बीच का जो ये डिफरेंस आएगा, इसको बोलते हैं Bandwidth. Bandwidth का मतलब ये है कि इस पर्टिकुलर Message Signal में मिनिमम फ्रीक्वेंसी इतनी है और मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी इतनी है, उसका जो डिफरेंस है उसको कहते हैं Bandwidth. इन जनरल ये बोला जाता है। और कई बार क्या होता है कि एक Bandwidth अलोकेट की जाती है चैनल्स को कि ये जो चैनल है वो इस फ्रीक्वेंसी से लेकर मान लो 90 मेगाहर्ट्ज से लेकर जो है 100 मेगाहर्ट्ज तक के बीच में जो है चैनल 1 काम करेगा। फिर ऐसे ही 100 से लेकर, अ, जो है 120 मेगाहर्ट्ज के बीच में चैनल 2 काम किया जाएगा। इससे क्या होगा, इनको एक सेपरेट सेपरेट Bandwidth अलोकेट कर दी तो जो भी इंफॉर्मेशन, तो मान लो चैनल 2 को हमने Bandwidth दे दी इतनी, तो अब मेरे को अगर चैनल टू सुनना है तो अपने डिवाइस को मुझे इस फ्रीक्वेंसी के बीच में ट्यून करना होगा, सॉरी चैनल वन सुनना है तो, और चैनल टू सुनना है तो मुझे इस फ्रीक्वेंसी के बीच में उसे ट्यून करना होगा। तो इस तरीके से जब मैं इस फ्रीक्वेंसी को ट्यून करूंगा तो मुझे वो सिग्नल रिसीव ही नहीं होगा, उसको ट्यून करूंगा तो ये सिग्नल रिसीव ही नहीं होगा, है ना। ये Necessity ऑफ Modulation में भी आ जाता है, लेकिन आप ये ध्यान रखें कि Bandwidth से क्या मतलब है। तो bandwidth refer to the frequency range over which an equipment operates और the portion of spectrum occupied by the signal, कि वो सिग्नल को कितना, अ, जो है स्पेक्ट्रम दिया गया है, कितना Bandwidth उसको अलोकेट हुआ है, मैक्सिमम से लेकर मिनिमम कितनी फ्रीक्वेंसी उसको अलोकेट है, ये कहानी आ जाती है Bandwidth की। फिर अपने पास आ रहा है रिपीटर। रिपीटर का काम क्या है, जैसे मान लो भाई इधर से है ना ये एंटेनाज ऐसे लगे हुए थे, ये टावर्स ऐसे लगे हुए थे और ये सिग्नल्स को प्रोपोगेट कर रहे थे, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं कि एक टावर से दूसरे पर, दूसरे से तीसरे पर, तीसरे पर से चौथे पर, चौथे से पांचवें तक पर, तो इस तरीके से जो है आपने देखा होगा मोबाइल टावर्स लगे होते हैं, कनेक्टिविटी बढ़ रही है। तो वो रिपीटर्स हैं एक तरीके से, जिनका काम क्या है कि आपस में वो मैसेज इंफॉर्मेशन जो है, मतलब आप कह सकते हो कि एक रिपीटर में ट्रांसमीटर भी होगा और रिसीवर भी होगा। क्यों? क्योंकि ये रिपीटर जो है वो यहां से मैसेज को रिसीव कर रहा है, आगे ट्रांसमिट कर रहा है। तो रिपीट और एम्पलीफायर भी होगा ही होगा, क्योंकि उसको एम्पलीफाई भी करना ही होगा, जिससे कि सिग्नल स्ट्रेंथ वापस से जो है कम ना हो, बढ़ती ही रहे या मेंटेन रहे। बढ़ेगी तो कैसे, मेंटेन रहे, ठीक। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो repeater is a combination of receiver and transmitter. A repeater picks up the signal from transmitter, amplifies and retransmit it, uh, to the receiver, sometimes with a change in the receiver, sometimes with a change in carrier frequency. वो कह रहा है कि कई बार हो सकता है कि भाई जो अपनी कैरियर फ्रीक्वेंसी जो है उसमें चेंज आ जाए। अब ये कैरियर फ्रीक्वेंसी क्या होती है ये समझ में आएगा Modulation में, तो इस लाइन को अभी ध्यान नहीं दें। Repeaters are used to extend the range of communication system, वो बात समझ में आई गई होगी आपको, ठीक है। बीच में ये पहाड़ आ गया, तो पहाड़ से अगर सिग्नल ब्लॉक हो जा रहा था तो पहाड़ के ऊपर वो रिपीटर लगा दिया, ऊपर से ऐसा आगे तक पहुंचा सके। Communication satellite is essentially a repeater station in space. अब सैटेलाइट्स की अगर आप बात करें तो सैटेलाइट भी एक तरीके से आप कह सकते हो कि वो भी एक रिपीटर है। भाई ये अर्थ हो गई, अर्थ के इस हिस्से से इंफॉर्मेशन लेके जो ये सैटेलाइट है वो कहाँ पहुंचा रहा है, पहुंचा रहा है इस हिस्से, क्योंकि डायरेक्ट ऐसा तो भेज नहीं सकते थे हम, ठीक है। तो ये सैटेलाइट भी एक तरीके से किसका काम कर रहा है, रिपीटर का ही काम कर रहा है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको मेरे हिसाब से समझ आ गई हो। Bandwidth ऑफ द सिग्नल मैं आपको समझा चुका हूं कि Bandwidth से क्या मतलब है, फिर भी यहाँ थोड़ी सी जो बात कर रहे हैं वो देख लेते हैं हम कि जो फ्रीक्वेंसी रेंज है ना वो थोड़ा ध्यान रखना है अपने को कि टेलीफोनिक कम्युनिकेशन के लिए लगभग ये Bandwidth यूज होती है 300 हर्ट्ज से 3100 हर्ट्ज तक, ठीक है।
टेलीफोनिक कम्युनिकेशन। वहीं अगर आप म्यूजिक जैसे एफएम रेडियो हो गया, तो इसके लिए कि आपको म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं, देखो यहाँ पर जो है फ्रीक्वेंसी का जो Bandwidth है वो बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंसान के बोलने वाली आवाज, इसमें बाकी आवाजें और, और ज्यादा क्लियरली सुनाई देनी चाहिए, ठीक है। तो वहां पर अपने को ज्यादा Bandwidth चाहिए तो हम वहां पे Bandwidth यूज करते हैं लगभग लगभग 20 किलो हर्ट्ज की, 20 किलो हर्ट्ज की। टीवी सिग्नल्स में तो वॉइस भी आ जाती है, पिक्चर भी आ जाती है, तो इसलिए और ज्यादा जो है यहाँ पर Bandwidth अलोकेट होनी होगी। तो यहाँ 6 मेगा हर्ट्ज, मेगा कितना हो गया 10 की पावर 6, किलो कितना है 10 की पावर 3। तो आप देख रहे हो जितना ज्यादा इंफॉर्मेशन कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है उतना ही ज्यादा Bandwidth भी मुझे जरूरी पड़ रही है। इसी तरीके से डिजिटल सिग्नल्स की बात करोगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था एक रेक्टेंगुलर वेव जो कि वो अप और डाउन किससे मिलके बनता है, वो superposition of sinusoidal waves, बहुत सारी साइनसोइडल वेव्स जिनकी फ्रीक्वेंसी आप F naught, two F naught, three F naught या nu naught, two nu naught, three nu naught, इस तरीके से आप आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये आप ध्यान रखना कि ये अपना जो है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हो जाएगी, ये अपनी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हो जाएगी। बाकी एक रेक्टेंगुलर वेव फॉर्म मतलब डिजिटल सिग्नल भी साइनसोइडल वेव से मिलके ही बना है, इसमें बस इतना ही ध्यान रखना, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है। ऐसे ही Bandwidth ऑफ Transmission Medium कि भाई हम जो Bandwidth यूज कर रहे हैं तो वो कौन कौन सा मीडियम उस Bandwidth को झेल सकता है। जैसे कि आपने देखा कि चैनल जो है वो टेलीफोन्स, लैंडलाइन फोन्स में वायर्स यूज हो रहे हैं, फ्री स्पेस मोबाइल के अंदर यूज हो रहा है, या इंटरनेट के अंदर भी हम जो बात कर रहे हैं वो मोबाइल वाली बात हो गई, तो फ्री स्पेस कम्युनिकेशन। अभी अगर आप ये फाइबर नेट की बात करोगे तो वहां पे ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू जो है कम्युनिकेशन हो रहा है, और भी बहुत सारी चीजें हैं। तो यहाँ इन सब चैनल्स का अपना अलग-अलग Bandwidth होता है। जैसे कि आप नॉर्मल वायर्स की बात करोगे तो ये इतना Bandwidth अपने को ऑफर कर देते हैं अप्रोक्सीमेटली 750 मेगाहर्ट्ज। वहीं अगर आप कम्युनिकेशन थ्रू फ्री स्पेस जाओगे तो वो किलो हर्ट्ज से गीगा हर्ट्ज, गीगा मतलब 10 की पावर 9 हर्ट्ज इतना चले जाता है। मेगा कितना था 10 की पावर 6, 10 की पावर 9। ऐसे ही ऑप्टिकल कम्युनिकेशन फाइबर्स तो 1 टेरा हर्ट्ज तक चले जाते हैं, टेरा हर्ट्ज से 1000 टेरा हर्ट्ज तक, ठीक है। तो मतलब माइक्रोवेव से अल्ट्रावायलेट भी इसमें आ गई। तो यहां पर Bandwidth कितनी आ जा रही है, 100 गीगा हर्ट्ज तक की Bandwidth आ जा रही है। यहां सिर्फ फ्यू गीगा हर्ट्ज, यहां 100 गीगा हर्ट्ज तक की Bandwidth आ जा रही है। मतलब इसीलिए <clears throat> क्या होता है कि जब आप बात कर रहे हो वायर्स की तो उसमें बहुत सारे चैनल्स आप अलोकेट नहीं कर सकते। इसको कुछ आप ऐसा समझो कि जितना ज्यादा स्पेस होगा, जैसे एक रूम है, उस रूम में कितने आदमी भर सकते हो, जितना बड़ा वो रूम होगा उतना ही आदमी उसमें भर सकते हो। तो जितनी ज्यादा Bandwidth होगी उतना ही ज्यादा इंफॉर्मेशन आप वहां पर भेज सकते हो डिफरेंट चैनल्स के माध्यम से।
इसलिए अगर जैसे आजकल जो बात होती है कि भाई फाइव जी आ जाएगा, फाइव जी आ जाएगा तो एकदम टेक्नोलॉजी मतलब एकदम बेहतरीन हो जाएगी, है ना, कि मतलब ऑपरेशन भी दूर, मतलब बंदा जो है वो मशीन्स के थ्रू बहुत दूर बैठा है लेकिन मशीन्स के थ्रू वो ऑपरेशन तक कर देगा। क्यों? क्योंकि बारीक से बारीक इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट किया जा सकता है जब आपके पास Bandwidth बढ़ जाएगी, ठीक है। तो अभी हमारे पास लिमिटेशन ये है कि भाई फोर जी है तो फोर जी में Bandwidth आपके पास इतना नहीं है। टू जी में अगर आप देखो पहले के जो मोबाइल्स होते थे वहां पर मतलब अपने पास क्या दिखता था, कुछ भी नहीं इंफॉर्मेशन के नाम पे, बस एक आवाज सुन ली और थोड़ा सा गाना बजाना हो गया <clears throat> और वो स्नेक या लूडो टाइप के गेम उसमें, लूडो भी पता नहीं चलता था कि नहीं, लेकिन स्नेक टाइप के गेम उसमें खेले, क्योंकि ज्यादा इंफॉर्मेशन वो आपको प्रोवाइड कर ही नहीं सकता था। नेट भी चलाते थे तो कैसा दिखता था, एक इमेज भी होगी वो कितनी घटिया दिखती थी। लेकिन अभी जितना ज्यादा आप फोर जी पे गए, थ्री जी पे गए, कितना ज्यादा चीजें जो है बहुत ही क्लियरली आपको विजिबल हो रही है, मतलब बारीक से बारीक डिटेल जो है आपको वहां पे देखने को मिल रही है। तो Bandwidth बढ़ने से ये फायदा होता है। अब हम आ जाते हैं कि ये बाकी चीजें तो हमने पढ़ ली, अब हम आ जाते हैं कि किन किन तरीके से प्रोपगेशन किया जा सकता है एक जगह से दूसरी जगह पर। तो इसमें सबसे पहले आता है ग्राउंड वेव, ठीक है, और ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो ग्राउंड वेव की कहानी क्या है? ग्राउंड वेव की कहानी ये है कि यहां पर हाई एफिशिएंसी से भेजने के लिए, देखो ध्यान से सुनना पूरी बात, to radiate signal with high efficiency the antenna should have a size comparable to the wavelength, जो भी लैम्डा वेवलेंथ है, तो वेवलेंथ के ऑर्डर का एंटेना का साइज होना चाहिए, मतलब लैम्डा बाय फोर। अब अगर आप जितनी बड़ी वेवलेंथ लोगे, ठीक है, मतलब एट लोअर वेवलेंथ या फिर at longer wavelength sorry and lower frequency, the antenna have large physical size. तो अगर आपको दूर तक भेजना है लोअर फ्रीक्वेंसी वाले Signals को, तो एंटेना की साइज देखो, फ्रीक्वेंसी लो होगी तो वेवलेंथ बहुत बड़ी होगी, तो एंटेना की साइज बहुत बड़ी चाहिए होगी अगर आपको लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को बहुत दूर तक भेजना, ठीक है। अब हम क्या बोल रहे हैं, तो इसमें हम क्या करते हैं, इसीलिए जो लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल का कम्युनिकेशन है वो बहुत दूर तक नहीं किया जा सकता, क्योंकि एंटेना अपने को बहुत बड़ा चाहिए होगा फिर, ठीक है। नॉर्मली शॉर्ट रेंज के लिए ही इनका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है, जैसा कि आप वॉकी टॉकी कह सकते हैं। तो ग्राउंड वेव में क्या होता है कि सर, इसको सरफेस वेव प्रोपगेशन भी बोलते हैं, कि सरफेस के पास पास ही जो है वेव्स प्रोपगेट हो रही है, जैसा वॉकी टॉकी वाली कहानी हो गई, डायरेक्ट एक वॉकी टॉकी डिवाइस से दूसरे वॉकी टॉकी डिवाइस पर जो है कम्युनिकेशन आपका संपर्क जो है वो स्थापित हो रहा है। तो वेव क्या होती है, glides over the surface of earth, a wave induces current, बताया था ना वही induce current in the ground over which it passes and it is attenuated as a result of absorption of energy by the earth. वो एडी करंट वहां पे प्रोड्यूस हो रहा है तो उसकी वजह से वहां पे अटेन्यूएशन।
तो attenuation of the surface wave increases very rapidly with the increase in frequency. तो ये ध्यान रखना, इसी वजह से ग्राउंड वेव प्रोपगेशन में हम लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल का ही इस्तेमाल करते हैं, और लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल होने की वजह से एंटेना आप यहाँ पे यूज नहीं कर पाओगे क्योंकि बहुत ही लॉन्गर एंटेना आपको चाहिए होगा। ये कहानी हुई ग्राउंड वेव की। अब अगला आता है स्काई वेव। स्काई वेव में क्या हो गया कि फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी और बढ़ गई। अब फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी और बढ़ गई तो उसको सीधे ग्राउंड पे नहीं भेज सकते, ग्राउंड के पैरेलल भेजोगे तो एटेन्यूएशन ज्यादा होगा, तो फिर ऊपर भेजो। अब ऊपर तो कोई बंदा बैठा नहीं है तो वहां से वो सुनेगा, तो कोई चीज होनी चाहिए जो उसको ले और वापस भेजे। वो काम यहां करता है कौन? आयनोस्फीयर। कौन करता है यहां पर वो काम? आयनोस्फीयर। आयनोस्फीयर क्या करता है? आयनोस्फीयर बेसिकली उसमें बहुत सारे आयंस हैं, और उसमें जैसा कि आप जानते हो टीआईआर आपने पढ़ा होगा कि डेंसर से रेयरर की तरफ जब रे जाती है वो बेंड होती है। यहां पर भी जब सिग्नल जाता है तो वो ऐसा बेंड होते जाता है, होते जाता है, होते जाता है और वापस नीचे आ जाता है ऐसा। तो ये आयनोस्फीयर की मदद से हम क्या करवा रहे हैं यहाँ पर, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है भाई, लाइट भी एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तो लाइट का टीआईआर होगा तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का भी टीआईआर होगा। यहाँ पे उस Message Signal का हम टीआईआर करवाते हैं, लेकिन क्या हर Message Signal का हो जाएगा? नहीं, एक रेंज है, कितनी? लगभग लगभग 30 से 40 मेगाहर्ट्ज तक। बेसिकली आपको 30 मेगाहर्ट्ज ये चीज ध्यान रखनी है, है ना। तो, तो चाहे आप हटा ही दो, 30 से 40 नहीं, फ्यू मेगाहर्ट्ज से 30 मेगाहर्ट्ज, ठीक है। 30 40 भी कई बार यूज हो जाता है अपर लेयर तक, लेकिन 30 के बियॉन्ड फिर क्या होता है, वो आयनोस्फीयर को पेनिट्रेट करके आगे निकल जाती है। 30 के बियॉन्ड वो आयनोस्फीयर को पेनिट्रेट करके जो है वो आगे निकल जाती है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है? कि आपको शायद ये पता होगा कि अलग अलग फ्रीक्वेंसी के हिसाब से फिर वो जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो भी बदल जाता है ना। नहीं आप बोलोगे अरे सर जब इसका टीआईआर हो गया तो सबका टीआईआर होना चाहिए ना। आपने देखा होगा कि वॉयलेट मतलब जैसे हमने विजिबल लाइट की भी बात करी थी तो वहां पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हर कलर के लिए अलग अलग होता है, तो अलग अलग फ्रीक्वेंसी के लिए अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहेगा। इस वजह से एक पर्टिकुलर रेंज तक जो कि 30 मेगाहर्ट्ज तक की रेंज है वहीं तक जो है टीआईआर हो पाता है। तो अब आयनोस्फीयर में आप ध्यान रखो, इसमें आयंस होते हैं, ठीक है, और ये किस वजह से जो अल्ट्रावायलेट रेज गिर रही होती है उसकी वजह से वो आयंस वहाँ पे बन जाते हैं, ठीक। और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, इवन डेंसिटी जो है वो वेरी करता रहता है आप हाइट पे जाओगे तो। और इवन टेम्परेचर के हिसाब से भी भाई, जैसे दिन हो रही है, रात हो रही है, ठंड का मौसम है, गर्मी है, के हिसाब से भी यहाँ पर जो है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या आयंस की डेंसिटी में चेंज आता रहता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो electromagnetic waves of frequency higher than 30 megahertz है ना, तो इसलिए 30 मेगाहर्ट्ज ही ध्यान रख लेना आप।
Higher than 30 megahertz penetrates the ionosphere and escape. तो 30 मेगाहर्ट्ज तक देखो, लो फ्रीक्वेंसी के लिए तो हमने क्या यूज कर लिया था, लो फ्रीक्वेंसी के लिए हमने यूज कर लिया सा शायद, तो लो फ्रीक्वेंसी के लिए तो हमने क्या यूज किया था, ग्राउंड वेव प्रोपगेशन। थोड़ी सी और फ्रीक्वेंसी बढ़ी तो स्काई वेव से काम चला ले, चला सकते हो, लेकिन और ज्यादा फ्रीक्वेंसी के सिग्नल आ गए तो क्या होगा, तो फिर हम जो काम में लेंगे उसका नाम है <clears throat> space wave communication. Space wave communication दो टाइप से हो सकता है, एक तो लाइन ऑफ साइट वाले तरीके से मैं समझाता हूँ, और एक सैटेलाइट की मदद से। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी अब वो 40 मेगाहर्ट्ज, भाई 30 मेगाहर्ट्ज के ऊपर पेनिट्रेट कर गई तो 40 के ऊपर मतलब यहाँ पर हम दो तरीके से यूज करते हैं, लाइन ऑफ साइट या फिर सैटेलाइट की मदद से। तो लाइन ऑफ साइट वाला मामला क्या है वो पहले मैं समझा देता हूँ, एलओएस। इसमें क्या होगा कि जैसे यहाँ पर एक ये एंटेना लगा हुआ है, सिग्नल उसने भेजा, तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे सिग्नल ये ऐसा भेज सकता है, ऐसा भेज सकता है, ऐसा भेज सकता है, ये यहाँ पहुंच गया, सिग्नल यहाँ से निकलेगा वो यहाँ पहुंचेगा, यहाँ पहुंचेगा, यहाँ पहुंचेगा, इसके बाद अब वो यहाँ नहीं पहुंच सकता सिग्नल। क्यों? कि आपने वहां से एक टेंजेंट ड्रॉ कर दी, ये अर्थ हो गई अपनी। तो लोग इधर इतना बड़ा एंटीना थोड़ी ना लगाएंगे, बात समझ में आती है, लेकिन मान लो तो हाइट बहुत छोटी है, लेकिन वो टेंजेंट मैंने बनाई तो आपको दिख रहा है ये टेंजेंट यहां तक ही पहुंच पा रही है। अब मेरे को ये सिग्नल बाकी जगह पे रिसीव करवाना है तो क्या करेंगे हम, इधर भी एक एंटेना लगा, अब उधर से जो लाइट आ रही मतलब सिग्नल आ रहा होगा वो ये रिसीव कर लेगा और इस पॉइंट तक भी, पॉइंट को भी जो है इंफॉर्मेशन मिल जाएगी वहां से यहाँ। ये बोलते हैं सीधे लाइन ऑफ साइट, है ना, एलओएस वाला कम्युनिकेशन हो गया। तो भी ये जो है ये भी स्पेस वेव में ही काउंट होता है, क्योंकि यहाँ पे एंटेना जो है वो बहुत ऊंचे ऊंचे लगाए जाते हैं, बहुत ऊंचे ऊंचे टावर्स लगाए जाते हैं, है ना। पहाड़ों पे आपने देखा होगा कई बार पहाड़ों पे आप देखोगे टावर लगा होगा, बहुत ऊंचाई पे ये टावर्स लगाई जाते हैं, तो ग्राउंड से तो वो दूर ही रहता है। ये भी किसमें काउंट होता है, स्पेस वेव में। हालांकि हालांकि जो आपका सैटेलाइट वाला है उसको भी मैं समझाऊंगा, खास नहीं। अभी हमको ये देखना है कितना दूर तक ये एक सिग्नल को पहुंचा सकता है। ये वाली जो लेंथ है ये कितना आएगा, इसको बोल सकते हो आप रेंज, यहां से कितने रेंज तक सिग्नल को पहुंचा, ये आगे तक ये नहीं जा सकता, सरफेस पे है ना, ऑब्वियस सी बात है सरफेस। ये हो गया अर्थ का सेंटर, ये हो गई रेडियस, ये हो गई रेडियस, ये हो गई उस एंटेना की हाइट, और ये हो गया वो एक्स। तो अपने पास ये जो है बेस, ये परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेनियस, तो आप बोल सकते हो कि भाई परपेंडिकुलर और बेस का square is equals to what it is, equals to hypotenuse का।
तो यहां पर हमने क्या किया, तो अगर मैं एक्सपैंड करता हूं, एक्सपैंड करने पर जैसा कि आपको समझ में आ रहा होगा ये सब कट जाएगा। एच ऑब्वियस सी बात है यार कि एंटेना की जो हाइट होगी वो रेडियस ऑफ अर्थ से तो बहुत कम होगी। यहां पर आपके पास क्या आ रहा है, two into radius of earth into H, और ये है एच स्क्वायर। तो इस एच स्क्वायर को आप नेग्लेक्ट कर सकते हो क्योंकि ये बहुत छोटा है, तो बहुत छोटी वैल्यू का स्क्वायर करने से कोई फर्क पड़ेगा नहीं। तो अप्रोक्सीमेटली आपके पास जो रिजल्ट आएगा वो इतना आ जाएगा। ये x जो है आप इतना आप यूज कर, ठीक है। तो इसको बोलते हैं रेंज। कई बार रेंज निकालने को पूछेगा तो under root of two R E into height of antenna. तो अगर एक एंटीना की हाइट एच है तो इतनी रेंज तक वो पहुंचा सकता है। अब तुम बोलोगे सर रेंज तो सर यहां से ऐसे मेजर होती ना, अब यार वो हाइट बहुत कम होती तो हम इसी को रेंज काउंट कर लेते हैं, अप्रोक्सीमेटली वही वैल्यू आ जाती है, ठीक। अच्छा, अब कोई बोले कि सर मान लो इस एंटीना की हाइट है एच वन, तो ये हो गया एक्स वन, तो आपने एक एंटीना यहां भी लगाया था, की हाइट है एच टू, ये हो जाएगा एक्स टू। तो बिल्कुल बात समझ गए होंगे आप कि इससे और इसके बीच की जो ये दूरी आएगी, तो आप लगभग लगभग ये दूरी भी बोल सकते हो कि वो दो एंटीना कितनी दूरी पे लगाए जाए, तो under root of two R E H one plus under root of two R E H two, इतने दूरी पर वो दो एंटीनाज आप लगा सकते हो, है ना भाई। कोई बोले कि यार ये एंटीना इतने हाइट का, ये एंटीना इतने हाइट का है, अब हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा ना कि कितना दूरी तक। अब मान लो कोई इसको यहां ही लगा दे, तो आप समझते हो इस एंटीना को अगर मैंने यहां लगा दिया तो एक तरीके से मैं कम एरिया कवर कर पाऊंगा ना। ज्यादा से ज्यादा एरिया कवर करने के लिए क्या होगा, ये टेंजेंट वाला यहां मीट करना चाहिए। तो वो कैसे निकलेगा अपना, two under root of two R E H one plus under root of two R E H two. तरीके से आप दूर तक जो है अपनी इंफॉर्मेशन को पहुंचा सकते हो। ये लाइन ऑफ साइट वाला कम्युनिकेशन हो गया डायरेक्ट। और ऐसे ही अगर हम बात करेंगे स्पेस वेव कम्युनिकेशन की, सॉरी सैटेलाइट वाले कम्युनिकेशन की, स्पेस वेव में दोनों आ रहे हैं, ध्यान रखना। सैटेलाइट वाले कम्युनिकेशन का कहानी क्या है, बहुत ही सिंपल कि भाई ये अर्थ है, ठीक है, यहाँ पे जो है अपना ये सैटेलाइट है, ठीक है। तो सैटेलाइट का काम क्या है भाई कि जो 40 मेगाहर्ट्ज से ऊपर चले गई हैं फ्रीक्वेंसीज, उनको भी, या 30 मेगाहर्ट्ज बोल दो, <coughs> तो उनको, क्योंकि वो आयनोस्फीयर को पेनिट्रेट करके निकल जाती हैं, तो यहां से मान लो अपना जो भी था ये सेंडर था या ट्रांसमीटर था, और यहाँ है रिसीव करने वाला। अब ये बात को समझ के चलना कि यहाँ ये बहुत ही हाई फ्रीक्वेंसी के लिए काम में आ रही चीजें, तो डायरेक्ट भी भेज दूंगा। मान लो तुम कहो सर रिसीवर पास में ही डायरेक्ट भेज दो ग्राउंड वेव प्रोपगेशन से, तो एनर्जी का लॉस भी हो जाएगा ना, ठीक है। तो बेटर क्या है कि सैटेलाइट तक अगर आप पहुंच गए तो पास में भी और बहुत दूर तक भी वो पहुंचा देगा। तो इसको बोलते हैं अपलिंक हो गया ये ये जो यहाँ पे हो रहा है ये है अपना अपलिंक। अपलिंकिंग मतलब इंफॉर्मेशन को सैटेलाइट तक पहुंचाना, या सैटेलाइट जिस सैटेलाइट जब अर्थ से इंफॉर्मेशन रिसीव करता है तो उसको बोलते हैं अपलिंक, और जब वो इंफॉर्मेशन नीचे पहुंचती है तो इसको बोल रहे हैं डाउनलिंक। बहुत ही आसान सी, इसमें ज्यादा कुछ चीजें हैं नहीं सर। इसके अलावा और कुछ बात, और कुछ कोई बात नहीं, बस यही ध्यान रखना, इसके अलावा और कुछ नहीं। सैटेलाइट के थ्रू भी हो जाता है। तो ये स्पेस वेव में आता है। अब बात आती है कि भैया हमने मोड ऑफ जो है प्रोपगेशन हम समझ गए, ठीक है। तीन तरीके से हो सकता है, ग्राउंड वेव, स्काई वेव और स्पेस वेव। अब यहां पर एक शब्द आता है और एक टर्म आती है जिसका नाम है Modulation. तो Modulation जो है हमेशा, चाहे आपका ऑडियो सिग्नल हो, चाहे आपका वीडियो सिग्नल हो, या आपकी कोई डेटा फाइल हो, Modulation हमेशा उसका होगा। अगर आप कम्युनिकेट कर रहे हो एक जगह से, उसका Modulation जरूर किया। Modulation का मतलब क्या है? जनरली आपका जो Message Signal होता है वो होता है लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल। तो उस लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल में कन्वर्ट करना ही Modulation कहलाता है। क्या कहा मैंने? लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल में कन्वर्ट करना ही क्या कहलाता है? Modulation. अब तुम कहोगे कि सर जो वो लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल है उसको लो ही रहने देते, क्यों बिना बात उसको हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल में जो है कन्वर्ट करके एक झमेला पाल रहे हैं हम? तो वजह क्या है वही हम तो यहाँ पर देखें। तो Modulation क्या है वो मैंने बता दिया, conversion of low frequency signal into high frequency signal. जरूरत क्या है इसकी, Necessity क्या है? पहली जो जरूरत है, it is because of size of antenna. याद करो क्या बताया था, जो साइज ऑफ एंटेना होगी वो होती है लैम्डा बाय फोर के ऑर्डर का, लगभग इतने ऑर्डर, इतने लेंथ का एंटेना आपको लगभग लगभग लाना पड़ेगा अगर आपको ठीक ठाक पावर रेडिएट करवानी है तो। अब जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल ले रखा होगा कि for an electromagnetic wave of frequency कितना, 20 किलो हर्ट्ज है ना, अपनी ऑडियो सिग्नल की बात हो गई है, ठीक है, 20 किलो हर्ट्ज। वेवलेंथ कितनी आ रही है अपनी, 15 किलोमीटर, 15 किलोमीटर। अब 15 किलोमीटर को 4 से डिवाइड कर दो, मतलब किलोमीटर की मान लो 4 किलोमीटर का एंटेना हो गया लगभग लगभग। तो 4 किलोमीटर बड़ा एंटेना भाई कैसे लाओगे, प्रैक्टिकली ही इम्पॉसिबल है वो। तो लो फ्रीक्वेंसी मतलब लॉन्गर वेवलेंथ में जब वेवलेंथ किलोमीटर के ऑर्डर में निकल जा रही तो पॉसिबल ही नहीं है इतने साइज का एंटेना लाना। तो इसलिए फिर यहाँ पे रिक्वायरमेंट हो जाती है कि जो लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स हैं उनको हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स में कन्वर्ट किया जाए। जैसे कि अब आप यहाँ देख रहे हो कि आप मेगा हर्ट्स में कन्वर्ट कर दे रहे हो, 300 मीटर से ही काम हो गया, है ना। मतलब हाँ, अब 300 मीटर ऊंचाई का एक एंटेना आप बना सकते हो, लगा सकते हो, ठीक। ये एक कंडीशन तो हो गई कि साइज ऑफ एंटेना को रिड्यूस करने के लिए इतनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, साइज ऑफ एंटेना उतना रिड्यूस होगा, इसीलिए फ्रीक्वेंसी को बढ़ाया जाता है। ये हो गया पहला Necessity. दूसरा, effective power radiated by the antenna. क्या कह रहे हैं यहां पर कि जो स्टडी ऑफ रेडिएशन जो भी है उसमें लीनियर एंटेना जो आप यूज करो इसकी लेंथ एल है, shows that the power radiated is proportional to L by lambda का होल स्क्वायर। ठीक है, this implies that for the same antenna length, ये एंटेना की लेंथ है, the power radiated increase with the decreasing lambda. Same same length का एंटेना जब आप लेके चल रहे हो, पावर रेडिएटेड है तो लैम्डा को जब आप क्या करोगे, डिक्रीज करोगे, तो रेडिएट रेडिएटेड पावर जो है वो इंक्रीज होगी। इसीलिए भी अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे, फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से क्या होगा, तो लैम्डा है वो कम होगा, लैम्डा कम है तो पावर जो है वो ज्यादा निकलेगी। मतलब ऐसा हो गया कि एक जगह मैं धीरे बोल रहा हूं और फिर मैं तेज बोल रहा हूं, तो जब मैं तेज बोलूंगा तो दूर तक साउंड जाएगा, है ना। वही है कि आप हायर फ्रीक्वेंसी वाली वेव यूज करोगे तो वो ज्यादा पावर रेडिएट करेगी और दूर तक जा पाएगी सेम लेंथ ऑफ एंटेना। ठीक है। अच्छा, बेसबैंड सिग्नल क्या होता है यार? कई बार आप ये बेसबैंड, अगर आपको Message Signal दिखे, है ना, बेसबैंड सिग्नल दिखे, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल दिखे, सब एक ही बात होती है। ठीक, बेसबैंड सिग्नल का मतलब Message Signal. तो for a good transmission we need high power, hence this also, मतलब अपने को समझा देता है ये चीज कि यार अपने को क्या चाहिए, हाई फ्रीक्वेंसी का जो है सिग्नल्स अपने को चाहिए हो। ये दूसरा हो गया पावर। तीसरा है mixing up of signals from different transmitter. Mixing up of signals, <clears throat> जैसे अब ऐसा कुछ सोचो, तुम खड़े हो, एक बंदा बोल रहा है, दो बंदा बोल रहा है, तीसरा बोल रहा है, चौथा बोल रहा है, पांचों एक साथ बोल रहे हैं, पांच बंदे पांचों एक साथ बोल रहे हैं। तुम क्या बोलोगे भाई, एक एक करके बोलो, तुम्हारी आवाज ही नहीं समझ पा रहा मैं क्या बोल रहा हूँ, है ना। ताकि आजकल न्यूज पे जब वो डिबेट विबेट आते हैं, है ना, तो समझ ही नहीं आता कौन क्या बोल रहा है, है कि नहीं। सब एक साथ जो है चिल्लाते रहते हैं तो समझ ही नहीं आता कौन क्या कह रहा है, है कि नहीं। तो अब यही स्थिति अगर मान लो हमारे पास ऑडियो सिग्नल है, मोबाइल वाले सिग्नल्स हैं, जस्ट मान लो एक स्थिति ऐसी कि मोबाइल जो है, अब सब भाई ऑडियो हमारे जो बोलने की जो फ्रीक्वेंसी है, मान लो जिसकी जितनी भी होती होगी, मेरी कुछ आ रही है मान लो 300 हर्ट्ज, जस्ट मान ली, है ना, क्या पता वो कितनी है मुझे नहीं पता, मान लो 300 हर्ट्ज जो है वो अपनी मेरी फ्रीक्वेंसी है बोलने की, किसी और बंदे की है मान लो 350, 320, 310, है ना, ऐसी कुछ फ्रीक्वेंसी।
अब मैंने बोला अब इसी फ्रीक्वेंसी पे अगर सिग्नल को भेज दिया जाता तो जो बंदा सुन रहा है, है ना, तो आप ये समझो कि हवा में बहुत सारे ऑडियो सिग्नल्स मौजूद हैं, तो जो मोबाइल होगा वो क्या करेगा, वो जब पिक करेगा मान लो 300 हर्ट्ज वाली फ्रीक्वेंसी को, बाकी फ्रीक्वेंसी भी वो थोड़ा बहुत पिक कर लेगा, है कि नहीं? तो हमको क्या सुनाई देगी, हमको बाकी सारी आवाजें सुनाई देगी। तो अगर ये सारी फ्रीक्वेंसीज एक दूसरे से बहुत ही अलग अलग कर दी जाए, इनके बीच में बहुत ही गैप कर दिया जाए, चांसेस क्या होंगे? चांसेस ये होंगे कि जब यार वो 300 को पिक कर रहा होगा और दूसरी फ्रीक्वेंसी मान लो 500 हर्ट्ज पे पटक दी, समझाने के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, तो 500 हर्ट्ज वाला पिक ही नहीं हो पाएगा क्योंकि वो इसके रेंज में आ ही नहीं रहा, है ना। तो आप क्या करते हो, आप जो आपके डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेस के Message Signals थे उनको आप अलग अलग फ्रीक्वेंसीज पे मॉड्यूलेट कर देते हो जो एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट है। और डिफरेंट होने की वजह से क्या होता है, जब आपका रिसीवर एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को रिसीव करता है तो उसके आसपास के सिग्नल्स को भी वो रिसीव कर लेता है। बात को समझना कि एक ऐसा तो है नहीं कि अरे बिल्कुल एक्यूरेट है कि भाई आपने 300 पे सेट किया तो ये 300 पे ही रिसीव करेगा, ये उसके आसपास के फ्रीक्वेंसीज को भी रिसीव कर लेगा। तो अब अगर मैं आसपास में कोई फ्रीक्वेंसी ही नहीं रखूं तो रिसीव ही क्या करेगा वो? समझने के लिए मैं थोड़ा सा और समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। जो मिक्सिंग अप ऑफ सिग्नल्स है उसको थोड़ा समझाता हूं। जैसे मान लो हमारे पास एक चैनल है, उसकी फ्रीक्वेंसी है कुछ ऐसे ही जस्ट ले ली मैंने थ्री थ्री हंड्रेड हर्ट्ज, दूसरे की है थ्री हंड्रेड फाइव हर्ट्ज, तीसरे की है थ्री हंड्रेड टेन हर्ट्ज, चौथे की है मान लो नाइन्टी फाइव हर्ट्ज। तो ये सुनना था, तुमने रिसीवर सेट कर दिया है ना, मतलब तुमने अपने दोस्त को कॉल लगाया, तुमको अपने इस दोस्त से बात करनी थी, तुमने अपने दोस्त को कॉल लगाया और मोबाइल डिवाइस जो है वो अपने आप इस तरीके से सेट हो जाएगा, नंबर फीड किया वो इस पर सेट होगा। अब मान लो ये लोग भी अब बात कर रहे हैं किसी और से, यहां पर ये सिग्नल भी पहुंच रहा है, ये सिग्नल भी पहुंच रहा है, ये भी पहुंच रहा है, ये भी पहुंच रहा है। तुमने 300 पे सेट किया तो ये उसके आसपास को भी ले लेगा, इसको भी ले लेगा, इसको भी ले लेगा, इसको भी ले लेगा। हालांकि सेट तुमने 300 पे किया तो इसकी आवाज ज्यादा आएगी, लेकिन इनकी आवाज भी तुमको थोड़ी बहुत आएगी ही आएगी, है ना। अगर तुम्हें ध्यान हो तो रेजोनेंस कंडीशन जो अल्टरनेटिंग करंट में पढ़ते हैं, थोड़ा वो वाले चीज से रिलेट करता हुआ मैं समझा रहा हूँ। क्या होगा, आपको ये तो सुनाई दे रहा है सबसे तेज, लेकिन इनकी भी थोड़ी बहुत आवाज तुमको सुनाई दे रही है और तुमको नॉइज महसूस होगी। अब एक कंडीशन सोचो कि मान लो यहां से ये फ्रीक्वेंसी हटा दी जाए, इनकी फ्रीक्वेंसी को चेंज करके कुछ और ही कर दिया जाए, इसकी फ्रीक्वेंसी को जो है मान लो कुछ हजार हर्ट्ज पे रख दिया जाए, तो कुछ दो हजार हर्ट्ज पे रख दिया जाए, तो कुछ तीन हजार हर्ट्ज पे रख दिया जाए। तो अब ये अगर बोल भी रहे होंगे तो ये हजार, दो हजार, तीन हजार जो है वो इस तीन सौ से तो बहुत ज्यादा है। तो ये जब आप सेट करोगे तीन हंड्रेड, थ्री हंड्रेड पे, तो उसके आसपास की फ्रीक्वेंसीज को ही ये लेगा। ये फ्रीक्वेंसीज तो बहुत दूर हो गई, तो इनको वो लेगा ही नहीं, तो आपको नॉइज सुनाई ही नहीं देगी। आई बात समझ में? अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, नॉइज को रिड्यूस करने के लिए चैनल्स की जो फ्रीक्वेंसी है उनके बीच में गैप ला दे रहे हैं। तो गैप लाने के लिए <clears throat> मतलब कुछ ऐसा मान लो ये कमरे में कुछ लोग हैं, दस लोग हैं, वो बोल रहे हैं यार बड़ी गर्मी, मतलब ये हुआ महसूस कर रहे हैं हम तो, बहुत भीड़ है। तुम क्या करोगे कि यार एक उन्हीं दस लोगों को थोड़े बड़े कमरे में जो है एक बड़ा कमरा दे दो, या अब उनके बीच की स्पेसिंग अच्छी का और बड़ा कमरा है तो और अच्छे से रह पाएंगे, है ना। वही बात है, नॉइस को रिड्यूस करने के लिए आप स्पेसिंग अगर इनके बीच में बढ़ा रहे हो तो आपको चैनल की फिर Bandwidth भी ज्यादा चाहिए होगी। समझ रहे हो बात को, जो मैंने समझाया था कि जो वायर्स हैं, ऑप्टिकल फाइबर हैं, है ना, उसकी जो Bandwidth है उन चैनल्स की भी अलग अलग Bandwidth रहती है कि इतना Bandwidth ही वो प्रोवाइड कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपको ये ध्यान रखना है कि हायर फ्रीक्वेंसी पे मॉड्यूलेट कर देने से ये हुआ कि इसकी एक अलग फ्रीक्वेंसी हो गई, इसकी एक अलग फ्रीक्वेंसी, उसकी उसकी एक अलग फ्रीक्वेंसी हो गई, और इनके बीच में कुछ गैप दे दिया गया, और उस गैप की वजह से अब नॉइज इंट्रोड्यूस नहीं हो रही है। साथ ही साथ जब आप इसको सेलेक्ट कर रहे हो तो दूसरे सेलेक्ट नहीं हो पा रहे। ये कहानी जो है ये आपकी है मिक्सिंग अप ऑफ Signals, इसको पढ़ लेना, ये सारी वही चीज लिखी हुई है। ये तीन जो है आ गई है Necessity ऑफ Modulation. और अब हम आ गए हैं इस चैप्टर के अंतिम पड़ाव पर, ठीक है, चैप्टर के जो है अंतिम पड़ाव पर हम आ गए हैं, लेकिन आएगा भाई तो हम बात करेंगे दो टाइप के Modulation की, Amplitude Modulation और Frequency Modulation. तो Amplitude Modulation और Frequency Modulation को समझने से पहले Modulation है क्या ये हम समझ लेते हैं, और फटाफट से इस lecture को हम खत्म करते हैं, ठीक। तो ध्यान से सुनना, Modulation है क्या? Modulation का मतलब हाई फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करना। हाई फ्रीक्वेंसी में क्यों कन्वर्ट करना वो समझा ही दिया, Necessity बता ही दी। तो हमारे पास क्या होगा, हमारे पास एक होगा Message Signal, ठीक है, ये उसका Amplitude. और अभी हम एनालॉग Signals की बात करेंगे, डिजिटल सिग्नल। एनालॉग मतलब साइनसॉइडल, ये उसका Amplitude, ये उसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी और ये अपना इक्वेशन। इसको बोलते हैं हम क्या, ये हो गया अपना Message Signal.
या इसको आप मॉड्यूलेटिंग सिग्नल भी बोल सकते हैं, या इसको आप बेसबैंड सिग्नल भी बोल सकते हैं ना। खैर ये दो ज्यादा यूज किए जाते हैं, Message Signal या मॉड्यूलेटिंग सिग्नल। फिर आपके पास आ जाएगा कैरियर सिग्नल, है ना। इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं कि वाई एम वाई सी, या वो तुम्हारी मर्जी है किस तरीके। ये आ जाएगा आपके पास कैरियर सिग्नल, ठीक है। कैरियर इसको क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये जो सिग्नल है ना, ये है अपना हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल, मतलब ओमेगा सी ओमेगा एम से बहुत ज्यादा बड़ा है, ये हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल है। जैसे मान लो तुमको एक जगह से दूसरी जगह तक जाना है, Message Signal को एक जगह से दूसरी जगह तक जाना है, तो या तो तुम खुद पैदल चल के चले जाओ, या तुम साइकिल में बैठ जाओ, बाइक पे बैठ जाओ, कार पे बैठ जाओ, ट्रेन में बैठ जाओ, प्लेन में बैठ जाओ, है ना। तो कैरियर हो गया कौन तुम्हारा, वो cycle, plane, train, bike, car. तो ये हो गया आपका जो आपको बहुत जल्दी पहुंचा दे रही है और इफेक्टिवली पहुंचा दे रही है। तो ये एक तरीके से आपका कैरियर सिग्नल हो गया, ठीक है, जो इस Message Signal को लेके जा रहा है। तो कुल मिला के Modulation का मतलब यह है कि इन दोनों को मिक्स करके एक रिजल्टेंट सिग्नल आपका बनेगा, उसको मैं आर टी कह देता हूं। अब ये जिस भी टाइप का होगा इसको हम बोलते हैं modulated signal. Modulated signal, modulated signal मतलब ये किससे मिलके बना है, इन दोनों से मिलके ये बना है। इन दोनों को ऐड करके, ऐड करके मतलब नॉर्मली ऐड करके नहीं, कुछ अलग तरीके से। ये आपका जो है इन दोनों का एडिशन आपको यहां मिलेगा। एडिशन मतलब मिक्सिंग हम बोले, एडिशन से ज्यादा बेटर शब्द है मिक्स, मिक्सचर जो है वो आपको इधर मिलेगा, ठीक है। ये रिजल्टेंट सिग्नल आपको मिलेगा। तो इस रिजल्टेंट सिग्नल में क्या होगा, इस रिजल्टेंट सिग्नल में आपका Message Signal भी होगा। Message signal is superimposed on carrier signal, carrier signal से वो मिक्स हो रखा होगा। अब यहीं से जो है तीन टाइप के Modulation आ जाते हैं, एक तो एएम, एक एफएम और एक पीएम। इसको हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये पूछा ही नहीं जाता है, है ही नहीं। तो हम ये सिर्फ दो की बात करेंगे, एएम मतलब Amplitude Modulation और एक है Frequency Modulation. नाम से ही पता लग जाता है कि Amplitude Modulation में क्या हो रहा होगा। मॉड्यूलेट किसको किया जा रहा होगा, Amplitude को मॉड्यूलेट किया जा रहा होगा। Frequency Modulation में फ्रीक्वेंसी को मॉड्यूलेट किया जा रहा होगा।
किसका Amplitude किसकी फ्रीक्वेंसी। अब तुम बोलोगे सर Amplitude तो इसका भी है इसका भी, तो किसके Amplitude मॉड्यूलेट किया जा रहा हो? तो आप ये ध्यान रखो, जब भी आप बात कर रहे हो Amplitude Modulation की, in amplitude modulation amplitude of carrier signal is modulated या is varied in accordance with the message signal. इतनी सी बात है। इन Amplitude Modulation Amplitude जो होगा कैरियर वेव का, तो हम क्या करेंगे, अच्छा मैं उसको करियर स्पेलिंग लिख रहा हूँ यार, स्पेलिंग में अपनी देखो इंग्लिश कितनी पास है, करियर लिख रहा था मैं ना, कैरियर लिख लेना इसको, ठीक है, और भी कहीं पीछे आगे हो तो ध्यान दे देना, ठीक है, अभी भी गलत लिख, ठीक है, जो भी है। हाँ जी, कैरियर वेव का जो Amplitude है वो वेरी करेगा के अकॉर्डिंग इंफॉर्मेशन सिग्नल या Message Signal के अकॉर्डिंग। अब तुम बोलोगे नहीं नहीं बात समझ नहीं आई, तो मैं समझा देता हूँ, बात बड़ी आसान है। Message Signal अपना क्या है, लो फ्रीक्वेंसी, ये लो फ्रीक्वेंसी बना दी, ठीक है। और कैरियर सिग्नल कैसा है, कैरियर सिग्नल जो है वो है हाई फ्रीक्वेंसी। हाई फ्रीक्वेंसी से मतलब इसका एक ही ऑसिलेशन हुआ और इसके बहुत सारे ऑसिलेशन हो गए। क्या देखने को मिलेगा अपने को, जो रिजल्टेंट वेव मिलेगी, रिजल्टेंट वेव की फ्रीक्वेंसी तो यही वाली रहेगी, कैरियर सिग्नल वाली ही, लेकिन इस कैरियर सिग्नल का जो Amplitude है वो इसके अकॉर्डिंग वेरी करेगा। तुम बोलोगे सर मतलब क्या है इसका, मैं वापस से समझा दूं। मतलब ये है कि जैसे इसको अगर मैं बनाऊं थोड़ा सा, आप इस बात को समझने की कोशिश करना कि फ्रीक्वेंसी तो वही रही, लेकिन देखो Amplitude वेरी कर रहा है। कैसे वेरी कर रहा है कि जब Message Signal का डिस्टर्बेंस जो है वो इंक्रीज होते जा रहा है और जैसे ही वो यहां मैक्सिमम हो रहा है, तो देखो यहां पर जब ये मैक्सिमम है तो जो रिजल्टेंट सिग्नल जो हमारा बना उसका Amplitude मैक्सिमम है, और जब ये यहाँ पे जीरो है तो ये जीरो, और जब ये मिनिमम तो ये यहाँ मिनिमम। तो Amplitude सबसे छोटा क्या वेरी कर रहा है यहाँ पर, Amplitude वेरी कर रहा है, सबसे ज्यादा Amplitude सबसे छोटा Amplitude. तो इस तरीके से Amplitude जो है यहाँ पर आपका वेरी करेगा। ये Amplitude Modulation आपका यहाँ हो गया।
अब इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे और ढंग से देख लेते हैं, थोड़ा इसका डेरिवेशन वाला पार्ट भी देख लेते हैं, जिसमें जो इक्का दुक्का सवाल पूछे जाते हैं उसकी भी हम बात करें। तो हमने क्या कहा कि भाई अपना Message Signal था, इसको वाई एम बोल देता हूं मैं, तो वाई एम अपना है A M sine omega M T, और ये कैरियर सिग्नल है जो आ रहा है A C sine omega C T. तो इसका जो बेसिक डेरिवेशन है उसके अंदर, उसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो होगा क्या कि अपना जो कैरियर वेव का जो Amplitude है it will vary according to the message signal. ऐसा कुछ कौन वेरी कर रहा है भाई? देखो जो लिखा हुआ था वही मैं लिख रहा हूं, Amplitude of carrier wave is varying according to the message signal. ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया जो रिजल्टेंट वेव दिखेगी वो कुछ ऐसी दिखेगी, AC plus A M sine omega M T, और इधर क्या आ जाएगा साइन ओमेगा सी। बोले सर लेकिन ये इस टाइप का सुपरपोजिशन किया कैसे जाएगा? वो हमारा हेडेक नहीं है, किस तरह के डिवाइसेस और किस तरह का जो है आ, जो है सर्किट बनेगा जिसमें कुछ दो का सुपरपोजिशन कुछ ऐसा दिख जाए, वो हमारी हेडेक नहीं है, वो अपने कोर्स में नहीं है। अपने को बस ये ध्यान रखना है कि मैथमेटिकल एक्सप्रेशन कुछ इस टाइप का दिखेगा। अब कुछ नहीं, इसको जो है मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यहाँ से दिख रहा है A C sine omega C T plus यहाँ से आपको दिख रहा है ए एम, मैं ये बाई टू कर देता हूँ और टू इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ और ये आ जाएगा साइन ओमेगा सी टी और साइन ओमेगा एम टी। तो ये आ रहा है two sine A sine B, two sine A sine B आ रहा है। तो यहां से जब आप देखोगे तो ये तो अपना हो गया carrier wave, carrier wave as it is आ गई। ये क्या आ रहा है यहां से ए एम बाई टू, और इसको मैं लिख सकता हूं कितना, इसको मैं लिख सकता हूं कॉस सी प्लस, मतलब cos A plus B minus cos A minus B, sorry cos A minus B minus, मतलब इन दोनों को माइनस किया और माइनस का कॉस, आई बात समझ में। अब यार कॉस हो के साइन हो आप तो जान सकते हो ये इंटर कन्वर्टिबल है, तो आपको यहां से ये समझ में आना चाहिए कि डेरिवेशन इतना इंपॉर्टेंट जितना इसका फाइनल रिजल्ट है। डेरिवेशन तो क्या इंपॉर्टेंट। यहां पर आपको क्या दिख रहा है, एक तो कैरियर सिग्नल आपको दिख रहा है और दो अलग और साइनोसॉइडल सिग्नल्स दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि ये दो सॉरी तीन डिफरेंट वेव से मिलके बना हो। फाइनल जो अपन चाहते हैं वो तीन डिफरेंट वेव से मिलके बना हो। तो पहली है कैरियर वेव, दूसरी है जिसका Amplitude है ए एम बाई टू और फ्रीक्वेंसी उसकी है omega C minus omega M, angular frequency, और तीसरी है अपनी कितनी, वो भी Amplitude A M by two का और उसकी फ्रीक्वेंसी है ओमेगा सी प्लस, मैंने ये चीज एक तरीके से अगर आप देखोगे तो यहां पर टोटल तीन डिफरेंट एंगुलर फ्रीक्वेंसीज अपने को दिख रही है। एक है ओमेगा सी, एक है omega C minus omega M और एक है omega C plus omega M. तो जैसा कि मैं कह रहा था कि हर सिग्नल में एक हायर फ्रीक्वेंसी और एक लोअर फ्रीक्वेंसी होती है। यहाँ पे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी कितनी जाएगी angular, omega C plus omega M, और lower omega C minus omega M, और उसी के बीच का जो गैप होगा उसी को बोलते हैं हम क्या, Bandwidth. इधर मैं बात कर लेता हूं, नहीं रहा होगा, चलो देखो here omega C minus omega M and omega C plus omega M are respectively called the lower and the upper side band. Lower क्यों? क्योंकि ओमेगा सी से कम है वो, और अपर क्यों? क्योंकि ओमेगा सी से ज्यादा है एक। ये हो गया आपका लोअर जो है omega C minus omega M, ये है ओमेगा सी और ये है omega C plus omega M, ठीक है। <clears throat> ये Amplitude आपका आ रहा है ए सी और इसको अभी लिखा हुआ है हमने ए एम बाई टू, है ना, ए एम बाई टू। बाकी इसमें एक और चीज आती है वो भी आगे देखते हैं। तो आपको दिख रहा है कि जो ये Bandwidth आ रही है आपकी, Bandwidth ये कितनी आएगी, Bandwidth आएगी हायर माइनस लो, मतलब omega C plus omega minus omega C minus omega M. ये ध्यान रखना कि जो Bandwidth आ रही है, अब यार आप ये भी समझते होंगे Bandwidth तो पाई एफ के टर्म्स में मेजर होगी ना, ओमेगा के टर्म्स में थोड़ी ना। इसको लिखूंगा टू पाई एफ तो ये आ जाएगा, इधर भी टू पाई, तो टू पाई से टू पाई कट जाएगा। This is what, this is the bandwidth of. तो ये फॉर्मूला याद रखना है आपको Amplitude Modulation में कभी भी अगर आपसे Bandwidth की बात कर लेता है, Bandwidth आ रही है इतनी टू एफ एम, ठीक है। और साइड बैंड ध्यान रखना है, लोअर और अपर साइड बैंड कितना आ रहा है, ठीक। अब इस पे मैं थोड़ा सा वापस से पीछे आ जाता हूं और इसको एक बार इधर देख, ये जो चीज आपको यहां पे दिख रही है, है ना, तो एक टर्म हम डिफाइन करने जा रहे हैं अभी, क्या, मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स। क्या बोल रहा हूं मैं, मॉड्यू मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स क्या होता है? मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स का जो फॉर्मूला होता है वो बेसिक फॉर्मूला तो ये है, A M by A C. Amplitude modulate मतलब जो amplitude of modulating signal and amplitude of carrier signal, ये है अपना modulating index case of amplitude modulation, ठीक है। अब जरा यहां पर देखो, इक्वेशन को अगर मैं देखूंगा, इस इक्वेशन को अगर मैं दोबारा से लिखता हूं, मुझे कुछ ये इस प्रकार की दिख रही है।
कौन सी वाली, ये वाली इक्वेशन। वैसे मैंने क्या किया, ए सी कॉमन निकाल लिया, one plus A M by A C sine omega M और साइन, इधर से ए सी जब मैंने कॉमन निकाला तो ये ए सी बाई ए एम आ गया। ये क्या लिखा हुआ है, ये अपना लिखा हुआ है मॉड्यूलेटिंग। कई बार आप इस इस टाइप से भी लिखा हुआ देख। अच्छा, मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स का सिंबल जो है वो जरूरी नहीं एम, कई बार म्यू भी आप देख लोगे, को देख के कंफ्यूज नहीं होना है, म्यू लिखा हुआ है, एम लिखा हुआ है, ठीक है। ये इस तरीके से भी फॉर्मूला कभी आपको अगर लिखा हुआ दिखता है तो ये ध्यान रखना, इस तरीके से भी आप इस वेव को रिप्रेजेंट कर सकते हो, इस तरीके से भी जो है आप इस वेव को रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। अब यहां पर बात ये आती है, कई बार कई बार जो है इसको, इस इक्वेशन को ऐसे भी लिखा जाता है, K into message signal. Message signal क्या था अपने पास, A M sine omega T. इस चीज को ऐसे भी लिखा जाता है, ठीक है। तो यहां से आपको समझ में आ रहा है ये चीज और ये चीज, ये दोनों इक्वल हैं आपस में। तो अगर आपसे कोई के की वैल्यू पूछे, म्यू जो है उसको कुछ हम ऐसा भी बोल रहे हैं, और म्यू क्या आ रहा है मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स अपने पास, ये ध्यान रखना। कई बार क्या होगा, ये के की वैल्यू है, कई बार आपको के की वैल्यू पूछेगा, one upon A C is the value of K. और कई बार ये बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, तो ये ध्यान रखना, ये जो फॉर्मूला है ना मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स का, कई बार क्या है मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स निकालने को कहता है, ध्यान से सुनना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है न्यूमेरिकल्स पे। मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स निकालने को कहता है, तो मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स का फॉर्मूला Amplitude Modulation में ये दो तीन चीजें हैं कि क्या क्या पूछेगा। एक तो साइड बैंड क्या है, अपर साइड बैंड और लोअर साइड बैंड, Bandwidth, और फिर बात आती है मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स की। मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स का ये फॉर्मूला तो है ही भाई, ठीक है। अगर एएम और एसी दे रखा है तब आपसे मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स पूछता है, ऐसे निकाल दो। आपको एएम दिया हुआ है, एसी दिया हुआ है और के की वैल्यू भी दे रखी है, तो अब तुम बोलोगे सर के की वैल्यू तो वन अपॉन एसी है। अब कई बार क्या होता है ना, के की value one upon AC match नहीं कर रही होती है, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप ध्यान रखो। If the given value of K is not equals to one upon AC, अगर गिवन वैल्यू ऑफ के इसके इक्वल नहीं है, then the modulating index is ये, आप यही यूज, मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स आप ये यूज नहीं करोगे, ये बात ध्यान रखना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। अब हालांकि इसके डेरिवेशन और ये सब चीज़ें कि ये के कैसे आया, कहाँ से आया, ये चीज़ अभी हम नहीं देखेंगे, अपने कोर्स वोर्स में भी ये चीज़ नहीं है, लेकिन बस ये ध्यान रखना क्योंकि ना बच्चे ना कंफ्यूज होते रहते हैं मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स को कैलकुलेट करने में कि यार फॉर्मूला क्या था, ए एम बाई ए सी था कि के इंटू ए एम था। अब कई बार क्या होता है, के जैसे के मैंने बता दिया, ये भी फॉर्मूला सही है, ये भी फॉर्मूला सही है, के की वैल्यू वन अपॉन ए सी आ रही है। अब कई बार एक क्वेश्चन में क्या होता है कि वो वन अपॉन ए सी से मैच नहीं कर रहा होता है, तो अगर मैच नहीं कर रहा है तो और के दिया हुआ है, के जब दिया ही नहीं हुआ है तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तो आप यही फॉर्मूला लगाओगे। के भी दिया है और वो वन अपॉन ए सी से मैच नहीं कर रहा है तो आप ये फॉर्मूला ही लगाएं। और आप ये ध्यान रखो यार, के अगर दिया है तो समझ जाओ कि वो वन अपॉन ए सी से मैच नहीं कर रहा होगा। हाँ जी, <clears throat> तो ये अपना हुआ Amplitude Modulation की कहानी। तो Amplitude Modulation की कहानी में bandwidth, lower side band, upper side band, और ये जो अपना आ, क्या देख के चल रहे थे हम, हाँ मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स, तो ये चीजें आप ध्यान रखना, ठीक। चलो अभी हम बढ़ रहे हैं किस पे, Frequency Modulation पे, जो कि आज का अंतिम टॉपिक है। फिर हम कुछ सवाल देखेंगे। Frequency Modulation की कहानी क्या है, जिस प्रकार कैरियर वेव का Amplitude चेंज किया जा रहा था according to the message signal, तो इसमें क्या होगा कि कैरियर वेव की फ्रीक्वेंसी को चेंज किया जाएगा according to the message signal. तो in frequency modulation the frequency of the carrier wave is varied in accordance with the information signal या मैसेज। अब थोड़ा सा हम ध्यान, उस चीज को समझने से पहले आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी आपके पास कोई साइनोसॉइडल फंक्शन है, ओमेगा टी प्लस फाइव, एक जनरल इक्वेशन बना देता हूँ, फाइव तो कई बार जीरो भी ले लिया, लेकिन अगर जीरो नहीं भी लिया है तो भी सुनो, तो क्या बोलते हैं, दिस इज थीटा, जिसको हम बोलते हैं phase of that function, phase है ना। अब अगर एक बात मैं आपसे पूछूं, थीटा आपका आ रहा है ओमेगा टी प्लस फाइव हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे बताओ d theta by d t क्या आएगा, d theta by d t is angular frequency, रही है क्या ये बात, d theta by d t is angular frequency. तो डी थीटा को मैं क्या लिख सकता हूं, ओमेगा डी टी। अगर मैं Message Signal के थीटा की बात करूंगा तो Message Signal का ओमेगा आ जाएगा, अगर मैं कैरियर वेव के थीटा की बात करूंगा तो कैरियर वेव का आ जाएगा, और अगर मैं रिजल्टेंट वेव की थीटा की बात करूंगा तो रिजल्टेंट वेव का ओमेगा वो आ जाया करेगा। कुल मिला के आपको ध्यान रखना है d theta by d t is equals to angular frequency, ठीक है।
तो हम यहां क्या कह रहे हैं, हम यहां कह रहे हैं कि जो रिजल्टेंट फ्रीक्वेंसी होगी, रिजल्टेंट वेव जो होगी, जो मॉड्यूलेटेड वेव होगी, की फ्रीक्वेंसी वेरी करेगी अकॉर्डिंग टू द मैसेज। अब तरीके से यहां क्या होता है, तरीके से यहां पर ये होगा, कैरियर वेव की ये फ्रीक्वेंसी थी, वो फ्रीक्वेंसी किसके अकॉर्डिंग वेरी करेगी, according to the message signal. Message signal हमने क्या लिए, ये मैसेज। वैसे तो आपको यही लिखना चाहिए, लेकिन यहां पर एक कांस्टेंट आ जाता है जिसको हम फ्रीक्वेंसी सेंसिटिविटी कहते हैं। इसकी वैल्यू ये वैसा ही है जैसे कि वहां पे के था, ये यहाँ का के है, इसकी वैल्यू आपको गिवन रहेगी, जो गिवन रहे वो आप यूज करें। जैसा कि आपको दिख रहा है ये आपकी एफ सी प्लस के एफ और ये आ गया आपके पास A M sine omega M T. ये कहानी अपनी जो है फ्रीक्वेंसी की आ गई। अब मैं जानता हूं कि जो भी हमारी रिजल्टेंट वेव होगी वो रिजल्टेंट वेव कुछ इस टाइप की दिखेगी। इस बार उसका Amplitude नहीं बदलेगा, बार जो है कि जो फ्रीक्वेंसी है वो बदलेगी। मैं अभी इधर थीटा लिख देता हूं, मुझे नहीं पता ये थीटा कितना है, थीटा मिल जाए तो काम हो जाए। बाकी इसको आप ऐसा भी लिख सकते हो, ओमेगा एम का मतलब क्या है, omega M is pi F M, है ना, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, omega C pi F C. कुल मिला के मुझे थीटा निकालना है, मैंने एफ निकाल लिया है, इस इक्वेशन का मैंने एफ निकाल लिया है, तो थीटा कैसे निकालूंगा? मैं जानता हूं कि डी थीटा अपने पास आ जाएगा ओमेगा डी टी, इंटीग्रेट कर देता हूं, इंटीग्रेट करूंगा जीरो से टी, तो ये तो मान लो थीटा आ जाएगा इंटीग्रेशन, ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी अपने पास टू पाई एफ। आ रही है बात समझ में? तो टू पाई एफ मैंने लिखा, टू पाई आ गया बाहर, और एफ की वैल्यू क्या है, एफ है अपना F C plus K F A M sine omega M T और ये डी टी। मान लो जीरो से टी तक इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं हम, ठीक है। वैसे इसका जो डेरिवेशन है उसको मैं थोड़ा सा पतली गली से निकाल रहा हूँ, है ना, मतलब कुछ चीज़ें तरीके से समझ लो, प्रॉपरली नहीं बता रहा हूँ, और क्योंकि वो ज़रूरत नहीं है अपने को, मेन एक मोटा मोटा आइडिया चाहिए इस, ठीक। एफ सी अपना कांस्टेंट है और इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा यहाँ पे टी, इधर से ही आ जाएगा के एफ ए एम, साइन का इंटीग्रेशन आ जाएगा अपने पास, अरे साइन का कॉस था ना, जो वेव ली है अपन ने कॉस में ली, आ गया अपना cos omega m, cos omega m और डी टी। हाँ जी, के एफ ए एम तो कांस्टेंट है, कॉस का इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा sine omega m t by omega m, ठीक है। और ये कहानी अपने दिख गई। अब जब आप यहां देखोगे तो थीटा की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है पाई एफ प्लस के एफ, और इधर आ जा रहा है ए एम, और ये जो ओमेगा एम है इसको मैं लिख सकता हूँ टू पाई एफ एम, तो इस टू पाई से ये टू पाई कट जाएगा और यहां बचेगा सिर्फ और सिर्फ एफ, और ये आ जाएगा अपने पास साइन ओमेगा एम। ये जो है अपने पास यहां से किसकी वैल्यू आ जा रही है, क्या आ जा रही है अपने पास थीटा की वैल्यू। और अब जो अपनी जो इक्वेशन हमें दिखेगी फाइनल, फाइनल इक्वेशन आप लिख सकते हो ए सी साइन और थीटा क्या आ जा रहा है, थीटा आ जा रहा है omega C plus K F A M by F M sine. ये जो है कहानी अपने फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड वेव की आ रही है। ये फ्रीक्वेंसी सेंसिटिविटी Amplitude है किसका, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल का, और ये फ्रीक्वेंसी है मॉड्यूलेटिंग सिग्नल, है ना, ये सब कुछ आ रही होगी बात। अब अगर मैं यहाँ पे देखूं फ्रीक्वेंसी को, फ्रीक्वेंसी हम क्या बोल रहे हैं, F C plus K F A M cos omega M T. अब अगर मैं आपसे पूछूं यहां पर कुछ मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी जाएगी, भाई फ्रीक्वेंसी वेरी कर रही है तो इस सिग्नल की जो अपना मॉड्यूलेटेड वेव है उसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी जाएगी, जब ये वैल्यू मैक्सिमम होगी मतलब one, F C plus K F into A, और मिनिमम कितनी जाएगी, मिनिमम जाएगी उसकी फ्रीक्वेंसी जब वो माइनस वन होगा। आई बात समझ में? तो अगर मैं आपसे यहां पे Bandwidth पूछूं, Bandwidth कितनी आएगी इसकी, इसकी Bandwidth आएगी ये माइनस ये, मतलब टू के एफ इंटू ये जो है अपना क्या आ जाएगा, एक तरीके Bandwidth आप कह सकते हो, है ना। या है ना। ये अपने पास जो है क्या आ जाएगी, Bandwidth आ जाएगी टू के एफ इंटू। अभी हम यहां से आगे बढ़ते हैं, इधर Bandwidth ही लिखता, नहीं तो कल मैंने आगे यूज कर रखा है वो जनरली Bandwidth आप ये कह सकते हैं। Bandwidth कितना आ जाएगा अपने पास, एफ इन। अब यहां पर अगर आप देखोगे फ्रीक्वेंसी का डीविएशन, तो पहली चीज हम देख रहे हैं इसमें फ्रीक्वेंसी डीविएशन, तो फ्रीक्वेंसी कितनी डीविएट हो रही है, तो कैरियर से आप देखोगे कैरियर से इतनी वो मैक्सिमम जा रही है और इतनी वो क्या जा रही है, मिनिमम जा रही है। आई बात समझ में? तो अगर आप डीविएशन देखोगे जिसको मैंने रिप्रेजेंट किया है डेल्टा एफ से, तो maximum minus F C, carrier से कितनी ज्यादा गई वो, तो ये जो चीज आ रही है ये अपने पास किसके इक्वल आ रही है, ये जो चीज अगर आप देखोगे यहां से, अगर मैं आपसे पूछूं F max minus F C, क्या आ रहा है अपना K F into A M, even F C minus F minimum, ये भी आ रहा है के एफ इंटू। यहां अगर मैं आपसे पूछूं ये चीज आपको यहां सही होगी, तो हमने बोला फ्रीक्वेंसी डिविएशन। और कैरियर स्विंग जो है जिसको मैं Bandwidth कह रहा था वो एक तरीके से क्या है, कैरियर स्विंग, मतलब मिनिमम से मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी जा रही है, तो वो इतनी जा रही है टू डेल्टा एफ, है ना, इसलिए मैंने उसको डेल्टा एफ नहीं लिखा, डेल्टा एफ। अब हम बात कर रहे हैं Modulation, मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स। यहाँ का फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स कैसे डिफाइन किया जाता है, डेल्टा एफ, जो फ्रीक्वेंसी में डीविएशन आ रहा है अपॉन जो Message Signal की फ्रीक्वेंसी है उससे, मतलब ये आ रहा है के एफ, देखो डेल्टा एफ अपने पास किसके इक्वल आ गया था, अगर आप इधर से देखोगे this thing is equal to K F into A M, K F into, यहां पर जो मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स है वो इस तरीके से डिफाइन किया जाता है, तो इसकी ये वैल्यू डाल दी, तो ये अपना मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स का फॉर्मूला हो। तो कुल मिला के आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। मॉड्यूलेटिंग इंडेक्स अगर आपसे पूछता है तो आप लिख दीजिए K F A M by F M, K F की वैल्यू आपको जो है वो गिवन रहेगी यहाँ, ठीक है। तो हमने यहाँ से ये वाली चीज देखी और, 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 और एक फाइनल चीज और हम यहाँ पे रखेंगे इस फॉर्म में कि जो हमारी इक्वेशन है वो कुछ ऐसी, ये जो है वो क्या है, वो है अपना मॉड्यूलेटिंग।
K F A M by final equation अपने को कुछ ऐसी, ये अपनी कहानी हुई फ्रीक्वेंसी। अब इसमें ये ध्यान रखना है कि ऑडियो क्वालिटी जो होती है Frequency Modulation में वो बहुत अच्छी होती है comparison to comparative to A M amplitude modulation. जो पुराने जमाने में हम रेडियो यूज करते थे वो ए एम पे हम यूज करते थे, और अभी जो हम यूज करते हैं वो एफ एम पे यूज करते हैं। अगर तुम अभी भी अगर देखोगे कार में मान लो तुम रेडियो चला रहे हो तो उस पर A M, F M one, F M two देखना, ए एम पे जब तुम सुनोगे तो तुमको बहुत नॉइजी आवाज सुनाई देगी और एफ एम पे एकदम बढ़िया क्लियर आवाज सुनाई देती। तो ऑडियो क्वालिटी एफ एम की अच्छी रहती है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब हम कुछ फटाफट से सवाल देख लेते हैं और फिर इस सेशन को हम करेंगे खत्म, ठीक है। तो which of the following four alternative is not correct. तो Modulation, यहाँ पे मैं आंसर मार्क करके लाया हूँ जिससे थोड़ा टाइम और बचे। तो भाई वी नीड Modulation, <clears throat> तो इसमें पहला ऑप्शन है ये जो सही है, इसको देख लेते हैं क्या बोल रही है कि सही मतलब हमको वो चूज करना है जो सही नहीं है। To reduce the time lag between transmission, तो भाई जैसा हमने देखा Modulation का टाइम लैग से कोई लेना देना है ही नहीं, तो भाई साहब ये तो गलत है ही, फिर भी हम बाकी देखते हैं। To reduce the size of antenna, एकदम सही बात है। To reduce the fractional bandwidth that is the ratio of signal bandwidth the central frequency, ठीक है, तो भाई ये भी अपना सही है एक तरीके से, ठीक है, कि आप क्या कर रहे हो वहां पे एक Bandwidth आप अलोकेट कर दे रहे हो और Bandwidth रिड्यूस हो जाने से भी क्या हो रहा है, ज्यादा से ज्यादा Signals आप वहां पे। To increase the selectivity, selectivity भी इंक्रीज हो रही है, कैसे कि आप डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के सिग्नल बना दे रहे हो जिससे कि रिसीवर को, को चूज करने में जो है आसानी हो रही है कि जब वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का सिग्नल चूज करता है तो उसके आसपास वाली फ्रीक्वेंसीज पे कोई चैनल है ही नहीं, तो कोई इंफॉर्मेशन उसको रिसीव ही नहीं होगी और नॉइज वहां पे नहीं। अगला सवाल देखते हैं क्या कहा जा रहा है, सारे ही मार्क करके, चलो कोई नहीं। बोल रहा है radar has a power of 1 kilowatt is operating at a frequency of 10 gigahertz, it is located on a mountain at a top of इतना 500 metre, the maximum distance up to which it can detect the object located on the surface. अब बोल रहा है यार एक रडार है, मतलब कुल मिला के वो ऐसा हमने वो लाइन ऑफ साइट वाली बात आई कि रडार हमने इधर लगाया हुआ है कुछ इतने हाइट पर, तो कितने दूर तक के ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट कर लेगा, कितने दूर ये वाली डिस्टेंस निकालनी, और ये डिस्टेंस मैं जानता हूँ कितनी आती है, under root of two H R E. तो भाई देख लो two into five hundred metre into sixty four hundred kilometre, तो ये किलोमीटर को जो है मीटर में ही चेंज कर देते हैं, तो आ गया टेन की पावर फाइव, सिक्सटी फोर हंड्रेड।
तो अब यहां से देखोगे तो ये निकल जाएगा आठ बन के, ये एक दस दो तीन और आठ, तो इतना मीटर, ये आ गया अस्सी किलोमीटर। यही आंसर यहाँ पे हुआ है। बढ़ते हैं आगे। Signal of five kilohertz frequency is amplitude modulated on a carrier wave of two megahertz. Two megahertz मतलब कितना हो गया, ये हो गया टू थाउजेंड किलोहर्ट्ज। तो अपनी जो कैरियर वेव है वो ये दे रखी है, और Message Signal जो लो फ्रीक्वेंसी का होता है वो है ओनली फाइव किलो हर्ट्ज का। तो आपसे पूछा है कि frequency of the resultant wave, तो हम जानते हैं Amplitude Modulation में हमको कौन कौन सी फ्रीक्वेंसी मिलती है, हमको एफ सी मिलता है, F C plus F M मिलता है और F C minus F M मिलता है। ये लोअर साइड बैंड या अपर साइड बैंड, भाई साहब देख लो, यही आंसर है। दो हज़ार में पाँच ऐड करो, दो हज़ार में पाँच माइनस करो, तो लोअर और अपर साइड बैंड मिल जाएंगे। चूज the correct statement पढ़ लेते हैं। पहला जो है वो गलत बता रहा है, देख लेते हैं क्या है। Amplitude Modulation, तो Amplitude Modulation में एम्पलीट्यूड वेरी होता है कैरियर वेव का according to the message signal. तो in amplitude modulation frequency of high frequency carrier wave, गलत हो गया, फ्रीक्वेंसी थोड़ी ना वेरी होती है, एम्पलीट्यूड वेरी होता है। इन Frequency Modulation एम्पलीट्यूड गलत, Frequency Modulation में फ्रीक्वेंसी वेरी होती है। <clears throat> In frequency modulation amplitude of the high frequency carrier wave is made to vary, ये भी गलत हो गया। In amplitude modulation the amplitude of high frequency carrier wave is made to vary proportional to the amplitude of audio signal, ये सही आ रहा। ऑडियो सिग्नल मतलब अपना जो Message Signal हो गया, के according amplitude of the carrier wave is changing. आओ बढ़ते हैं आगे। एक बकवासा सवाल क्या बोल रहा है, Amplitude modulation sinusoidal carrier frequency denoted by omega c, तो कैरियर फ्रीक्वेंसी का एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा सी दे रखा है और सिग्नल फ्रीक्वेंसी जो है Message Signal वो ओमेगा एम दिया हुआ है। Bandwidth जो है वो अपने को डेल्टा ओमेगा एम और ये अपने को दिया गया है, तो Bandwidth हम जानते हैं, Bandwidth यहाँ पे कितनी आती है, Bandwidth अपने पास इतनी आती है के अंदर। Bandwidth जो है वो ओमेगा सी से कम है, वो होनी भी चाहिए क्योंकि ओमेगा एम ओमेगा सी से बहुत कम है, तो Bandwidth भी कम आएगी। Frequency, which of the following frequency is not contained in the modulated wave, तो मॉड्यूलेटेड वेव में ये भी होती है, ये भी होती है, ये भी होती है, कौन सी नहीं होती है, ओमेगा एम वाली फ्रीक्वेंसी नहीं आती। भाई आपने देखा होगा ना, तीन ही तो साइड बैंड आ रहे थे, omega C minus omega M, omega C और omega C plus omega M, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये नहीं है, तो इसलिए वही अपने को चुनना था कि कौन। और I think ये लास्ट है, लास्ट सवाल अपने से जो पूछ रहा है जेई सर, तो हर्ट्ज है।
तो कह रहा है telephonic communication service is working at a carrier frequency of इतना। कैरियर फ्रीक्वेंसी अपने को दे रखे टेन गीगा हर्ट्ज, टेन गीगा हर्ट्ज मतलब इतना हो गया टेन की पावर टेन, है ना। और क्या कह रहा है भाई, और क्या कह रहा है, only ten percent of it is utilise for transmission. मतलब जो Bandwidth हमने अलोकेट करी है चैनल के लिए, जो चैनल की जो Bandwidth, देखो एक तो थी सिग्नल की Bandwidth और एक है चैनल की Bandwidth. यहाँ पे कह रहा है कि ten percent is utilise for transmission, मतलब चैनल की जो Bandwidth है वो है इसका दस परसेंट। तो आप समझ ही गए होंगे कि क्या कहना चाह रहा है ये। तो चैनल की जो Bandwidth है वो है टेन की पावर, टेन की पावर नाइन हर्ट्ज, ठीक है। अब ये कह रहा है कि जो सिग्नल है, सिग्नल की Bandwidth है पांच किलो हर्ट्ज। तो आपसे पूछ रहा है how many telephonic channels. जैसे कुछ ऐसी बात हो गई कि एक रूम में बीस सीट्स हैं और एक आदमी जो है एक सीट पे बैठ सकता है ना, ऐसा कुछ, तो कितने आदमी बैठा सकते हो, आदमी बैठा सकते हो, है ना। या ऐसा मान लो तुम ऐसा बोल रहे हो कि एक, एक प्लैंक है जो कि कितना दस मीटर लेंथ है उसकी, और एक आदमी दो मीटर की जगह घेरता है, लंबा सा प्लैंक है, लाइन में आदमियों को खड़ा करना है, दस मीटर का प्लैंक है और एक आदमी दो मीटर की जगह घेरता है, तो बताओ कितने आदमी बैठेंगे भाई? क्या करोगे, दस बाय दो कर दोगे, पांच आदमी उस प्लैंक पे बैठ सकते हैं, है ना। बहुत ज्यादा हो गया लेकिन बात समझ गए होंगे। उसी तरीके से इस चैनल की Bandwidth है इतना और एक चैनल इतनी Bandwidth है, तो कितने नंबर ऑफ चैनल्स आप यहां पर डाल सकते हो? नंबर ऑफ चैनल्स, या दो हज़ार अठारह या उन्नीस का सवाल है, मतलब फ्री के नंबर है भाई, फ्री के नंबर, नंबर ऑफ चैनल्स आ गए अपने पास। ये एक टेन और ये पांच से तो दो हो जाएगा, टेन की पावर एट और ये थ्री, तो इतना टू इंटू टेन की पावर फाइव, इतने चैनल्स आप यहाँ पे अलोकेट कर सकते हो। कुल मिला के ये सारी कहानी आपको हमने यहाँ बताई, कुल मिला के ये सारी कहानी आपको बताई। तो इस तरीके से आप ये चैप्टर को कंप्लीट करिए, ठीक। और सारी चीजें लगभग लगभग बताई दी हैं। हो सकता है एक आध फॉर्मूला अगर वैसे तो नहीं छूटा होगा, शायद Amplitude Modulation में एक एनवेलप वाला फॉर्मूला, चलो वो देख लेना आप लोग। तो ये जो है आपका पूरा हो गया है और बाकी अब जो मैं अगला चैप्टर पढ़ाऊंगा वो रहेगा वर्क पावर एंड एनर्जी, ठीक है। तो उसको बहुत ही उसमें टाइम जरूर लगेगा क्योंकि वो चैप्टर बड़ा है। ये चैप्टर तो आप ऐसा मत सोचना कि सर इतना जल्दी कैसे कवर करवा दिया, भाई इसमें कुछ था ही नहीं तो जल्दी तो कवर होगा ही। तो आज के लिए बस इतना ही, that's it for today session. मिलते हैं इन द नेक्स्ट क्लास, तब तक के लिए bye, take care, have a nice day, और एग्जाम एग्जाम बढ़िया से के लिए तैयारी करो। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर, जय हिंद।